कि प्यारे बच्चो नमस्कार कि प्रभाकर मैट्स के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है कि आज हम लोग इस लाइट सेशन में कि भी से मैं पार्ट वन पेपर वर्ट गुरूप ए पोस्तन में दो हजार दर्श टीम बीव को पढ़ेंगे और सिर्फ गुरूप ए नहीं बलकि ए बेसी तीनों को पढ़ेंगे चुकि पहले में गुरूप ए बताओंगा इसलिए में गुरूप ए लिख दिया हूँ जैसा आपको मालूम है कि टोटल बारा को संग कुछता है सब्जेक्टिव इस बारा में से हम लोगों को पांच को जवाब देना होता है ए बी सी तीन गुरूप होता है तीनों गुरूप में से एक एकोसर को सेलेक्ट करना होता है तो प्यारे बच्चों थोड़ा सा आपको आइडिया ले ले लेना चाहिए ए बी सी गुरूप देखिए ए बी सी ए में आपका ए में आपका दो भूप होता है सेट श्योरी और श्योरी ओफ इक्वेशन बी में मोडर्न अल्जेवरा सी में मैट्रिक्स अल्जेवरा पलस जिकॉनोमेट्री होता है चार्चा करके कोशन पूछता है हम लोगों को जवाब देना है तीनों मिलाकर सिर्फ पांच और पांच का जवाब देने के लिए हम लोग साथ कोशन के त्यारी करेंगे मिनिमुम साथ कोशन के त्यारी करना भी चाहिए इक कोज़न में आपको बताऊंगे Cult theory से दो कोज़न में बताऊंगे theory of equation से 1 कोज़न मोड़ल Algebra से Make a про 2 complex algebra और 1 सब्सान stigt Dw Timothy O 24-25-757कोजन के मेंख त्यारिया को इस live session में कराऊंगा तो होग कि ये कर्सेप्ट आपकर बिल्कुल क्लियर हो गया होगा आपको पांसी जवाब देना है लेकिंग मैं साथ की त्यारी करवाऊंगा तो आएए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं मैं यहाँ पर एक कोशन लिख लिए हूं इसको हम लोग पढ़ते हैं समझते हैं और फि को दिखाना है कि एफ एउनियन बी इकोल टू एफ एउनियन एप और एफ ए इकोल टू फाई इसका मतब कि आपका फाई के बराबर होगा इस चीज़ को दिखाना तो इसको प्रूफ करने से पहले एक छोटा सा पार्ट हम लोगों को और सीथ कर देना चाहिए तो आईए उ अगा अजया एक इस एक इस परकार से डिफाईन होगा एफ एफ ए एक बराबर हो जाएगा फाई जहांपकर ऑफ इलूंस टूषिप एक क्योंकी आपका एकक सबसेट है और वी भी आपका सबसेट एंग मुल्म इस प्रकार से ठीपाई कर सकते हैं कैसे अफे बराबर मोटा ऐसे जो है कि आपका इमेज का सेट होता है जहांपर एक्स कि में आपका है एपने से थिक तो आए इसको चिर्द करना से पहले एक इसे हम लोग पहले दिखाते हैं कि भी फूर So, proving the above result, first we will prove if A is subset of B implies F A is subset of F B. पहले हम लोग इस चीज़ को दीखाते हैं। पहले इस चीज़ को अब भूब पुरूब करते हैं, ठीक, आये अपोफ करेंगे। लिए lets fx belongs to fa इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब x belongs to kaha a इसका मतलब x belongs to kaha a सामझ गया लिएकि आ दो आपका b का subset है ना जजब x a में है तो b में भी होगा implies x belongs to b is a e subset of b implies implies fx कहां होगा, तो fx आपका जो है, belongs to कहां हो जाएगा, fb, इस परकार से क्या देखे, fx f a में लेके चले थे, और fx कहां होगा, fb में, तस, if fx belongs to f a implies fx belongs to fb, therefore f a is subset of fb, इसलिए f a fb का सब्सेट होगा, इस चीज़ को सब्सेट कर लिए, क्योंकि इस प्रोपर्टिस का हम लोग आगे चल के यूज़ करेंगे, अब आए हम लोग नमर वन सब्सेट करते हैं, नमर वन, ठीक, नमर वन, लिए, fx belongs to f a union b, implies x belongs to a union b, implies x belongs to a, or x belongs to b, union x का और हो जाएगा, implies, fx belongs to f a, और fx belongs to f b, कहने का मतलब है कि fx belongs to f a union f b, आप fx f a union b लिखे चले थे, और fx f a union f b में आगया, यानि कि ये वला इसका सब्सेट हो गया, लिखेगा, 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 कि यह आपके चीन होता है यह अपकर क्ला धो हम जाएकि अफे यह प्रण होता है दोनों तरफ एप लगा देडिया इंप्लाइज एफ एफ इस और एउनियान भी के एफ यह सबसेट और एफ यह और जब सब्सक्राइब में है यानि कि f a union f b आपका सबसेट हो जाएगा f a union b और इसको आप हमाँ लेजिए दो नमबर इस प्रकार से क्या देखें कि f a union b subset सबसेट है f a union fb का यहां से f a union fb सबसेट है f a union b का जिसका मतलब दोनों रिजल्ट को कमबाइड कि जाएगा यह आपस में equal हो जाएगे लिखेंगे देर फोड वान एंड टू इंप्लाइज f a union b equal to f a union fb और इस प्रकार से आपका शिर्व हो जाएगे समझ गया किस प्रकार को हम लोग इसको शिर्व कर लिए अब आएगे हम लोग सकेंड नमर पढ़ते हैं सब्सक्राइब कर दिखाना है हम लोगों को दिखाना है एक के बराबर 5 इंप्लाइज यह equal to 5 इस चीज़कों को दिखाना तो इसको हम लोग एक कंट्राइक्शन दिखाएंगे ब्रियोगा भास से दिखाएंगे कैसे दिखाएंगे लेट अद्सक्राइज लेकिंगे इसको एक कंत्राइक्शन दिखा है इंप्लाइज एक बलॉंस तो इप्लाइज क्या होगे एक क्या हों प्लाइज लॉंस तो इप्ट इफ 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 बल्के आप ऐसे लेके मत चलिए हाँ ऐसे लेके मत चलिए आप आप लेके चले इस प्रकार से हाँ इफ पॉसिवल लेट एड इस नोट इकॉल टू फाइल उल्टा लेके चलिए हाँ उस तरह से थोड़ा दिक्कत हो जाएगा उल्टा लेके चलिए इस पॉसिवल लेट एड इस नोट इकॉल टू फाइड जब एफ फाइड के बराबर नहीं है इसका मतलब ए में कोई न कोई लिए अलेमेंट आपका इंपलाइज अधियर गिस्ट एक्स बिलोंगे अलेट को बिलोंग प्रकार से निए क्कि बलोंग फाइड वराबर न वरॉट रेट रहें S A is equal to 5 Therefore F X belongs to 5 इसका मतलब F X कहां belongs क्या 5 लेकिन 5 तो आपका नन 5 तो आपके empty set है और empty set में तो कोई element कोई नहीं सकता है but 5 is an empty set and it cannot have any element और इसको कोई element कोई नहीं सकता है समझें इसको कोई element कोई नहीं सकता है जब के हम लोगों को दिखा दिये F X belongs to 5 तो ये विरोधा भास क्यों आ रहा है ये गलती इसलिए हो रही है क्योंकि यहां पर हम लोग गलत माने है हाँ ये गलत माने है इसलिए इस तरह की गलती हो रही है इसलिए हम लोगों का सब पोजिशन क्या है यह रही है यांनि हम लोग जो मानेट थे पिर साइस के बराबर नहीं होगा वह गलत माने थे एक इसके बराबर हो जाएगा और दिए इस इस एक टोफाई इंप्लाइज एक उल्टो और इस परकार से हम लोग जो है इस को सब्सक्राइब इसमें कोई समय से कोई परसानिया आपको नहीं हुई होगी और यह कोई समय से कोई परसानिय नहीं आप इसको लिखे फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं आए अब हम लोग नेक्स्ट को पढ़ते हैं क्या है नेक्स्ट कोश्टन कहता डिफाइन कंपोजिशन आफ टू फंक्शन एंड शो डैट कंपोजिशन आफ फंक्शन्स इस नोट नेसेसरेली स्वाइझ कंपोजिशन तू फूपर संस्कुट पहला काम है फिर हम लोगों को दिखाना है कि आपका कंपोटेटव नई होता है तो आ यह इस चीज़ को हम लोग दिखाते हैं इस अंपराइ देविशन उत्गो है। डिए में आपकिन आपक अंपोजिशन क्यों पचांपकिन आपकिन है। आपकिन आपकिन कोंपोजिशन कियों प्रता आपकिन आपकिन है। let f be a mapping from x to y and g is a mapping from y to z then they come to g son of f and g is denoted by g o f n is n is a mapping from x to j given by g o f x to j such that such that g o f x equal to z f x for all x belongs to x is quick photo इसका माधर्ण से समझाइए इस इस श्रूप का माधर्ण से सम्झाइए इस यह आपका एफ पया आप सब्सक्राइब है और इसका इमेज जी वाई जो की जेट के बराबर जी और वाई की जगह पे आप लिख सब्सक्राइब और यह आपका जो रहे डायक्ट मेपिंग हो जाएगा जी ओ एफ और इतना आप दिखा कर छोड़ दिजे यह आपका डेफिनिशन के लिए सब्सक्राइब और हम लोगों को दिखाना है कि आपका कमुटेटिव नहीं होता है तो इसको हम लोग एक एक जांपल के माध्यम से दिखाते हैं इस सब्सक्राइब इस सब्सक्राइब लेट एफ यह एव्या मैपिंग फुरूम आर्टो आर्ट इस गिवें बाए आफ एक पॉल तो प्रीएप पलासोड थी बियर मैंपिंग फ्रूं आर्टो आर्ट किवन बाएग्ष यह इकल टू एप उप्रीप्ट मैंपिंग होगा आंजे आर्मे समाज़े एंड टेट कि ये भी बर बराबर नहीं होता है इस चीज़ को दिखाना है बहतर एक आप एक जांपक से आई एक एक करके निकालते हैं तो जी ओ एफ एक्स इकोल टू जी एफ एक्स इकोल टूजी एफ एक्स किसके बराबर है एक्स अपका अर windows और जी का काम है इसको कि इसको इसको कर देना है यानि कि 3x प्लस 4 का whole square होगा कहने का मतलब है G O F X equal to 3x plus 4 का whole square होगा F O G निकाल लीजे F O G X equal to F G X equal to F G X किसके बराबर है G X आपका है X square के बराबर X square और S का क्या roll है F का roll है कि F के बगर में जो भी है उसको 3 से गुना करके 4 जोड ज़ता है यहां पर वो है किजे 3 से गुना करके 4 जोड जोड ज़ते है और जट जट यह दोनों आपके बराबर नहीं पर क्या लिखेगा Therefore G O F is not equal to आपका F O G इसलिए आपका composition of mapping commutative नहीं होता है in general हमेशा आपका commutative नहीं ही हो यह कोई ज़रूरी नहीं है बड़ in general यह आपका commutative नहीं होता है ओप कि आपको इसमें कोई समय साइए कोई परसानी नहीं रही होगी आप इसको note कर लिजेगा और यदि आपके इच्छा है कि थोड़ा सा और बड़ा करना है तो मैं अभी एक PDF share कर देता हूं इसके साथ में आप उसको भी इसके साथ में add कर सकते हैं तो आए इसको आप नोट कर देए कर दो आपके साथ में कर दो कि आप इसको आप कर दो कर दो कि अ कि आइए अब हम लोग शेयों और एक्वेशन के question को solve करते हैं क्या question है तो question आपका लिखावा है कि एक equation है by quadratic by quadratic है x by power 4 minus 5 x cube plus 11 x square minus 13 x plus 6 equal to 0 और इसमें कहता है कि दो root आपका connected है एक relation से और वो relation दिया हुआ है 2 beta plus 3 alpha equal to 7 तो कहता है then find all its roots यानि कि इसके सभी roots को निकालना तो देखें यह by quadratic है तो इसमें कितना root होगा 4 root होगा समझें 4 root होगा जिसमें से 2 root का relation दिया हुआ है 2 beta plus 3 alpha equal to 7 तो हम लोगों को चारो root निकलना है समझें हम लोगों को चारो root निकलना है आई यह निकाल से है solution given equation is given equation is ithna hai to fx equal to xp power 4 minus 5x q plus 11x square minus 13x plus 6 equal to 0 समझे यह आपका दिया हुआ है ठीक यह भाई सब आपका है अब इसमें आप चेक कीजे अब आप इसमें चेक कीजे कि x बराबर क्या रखने से यह सटिस्पाइब होता है फ्रवाई जोनी चेक कीजे 1 से चेक कीजे 1 रखेगा तो 1 और एक गारा कितना हो गया बारा बारा छे अठारा और मानस पांच मानस तेरा मानस अठारा तो पर अठारा मानस अठारा क्या हो जाएगे जिरू यानि कि एक्स प्रावर वन इसको सट्रिस्फाइब करता है लिखेगा लिखेगा, since x equal to 1, that is, 5D, Evoire equation, therefore, x बनाबर 1 बनाबर अलफा 6 will be one root of the given equation, इसी लिए x बरावर 1, जिसका नाम हम लोग क्या लिख दिए, अल्फा लिख दिए, ये आपका दिये हो equation का एक root होगा, अब हम लोगों को क्या मालूम है, हम लोगों को एक relation मालूम है, now, we have, we have, क्या मालूम है हम लोगों को, 2 beta plus 3 alpha equal to 7, तो इससे आप beta का value निकाल दिए, तो beta का value कैसे मिलेगा, alpha equal to क्या रखेंगे, 1 रखेंगे, तो आपका 2 beta plus 3 into 1 equal to 7, 2 beta equal to 4, beta equal to 2, याने क्या हम लोगों को बीटा का मालूम हो गया, और alpha मालूम चल गया, समझ गया, दो रूट हम लोगों को मालूम है, दो रूट क्या मालूम हो गया, एक 1 और एक 2, दो रूट मालूम हो गया, लिखियेगा, हाँ, 10, x equal to 1 equal to alpha, and x equal to 2 equal to beta, will be two roots of the given equation, इसलिए यह दिये हुए equation से क्या होगा, रूट होगा, अच्छा जब x बराबर 1 एक रूट हुआ, तो x-1 आपका क्या होगा है, sector हो जाएगा, x बराबर 2 आपका एक रूट हुआ, तो x-2 होगा, क्या हो जाएगा, sector हो जाएगा, लिखेगा, so, x-1, x-2, will be factor of, किसका, x-4, minus 5x-3, plus 11x-3, minus 30x, plus 6, इसका एक फेक्टर हो जाएगा, यहनि कि जब x-1 फेक्टर है, x-2 फेक्टर है, तो दोनों का मुल्टिपल भी फेक्टर होगा, लिखेगा, and so, and so, x-1, x-2 इकोल तो किता होगा, x-1, minus 2, minus 1, minus 3x, plus 2, will also, factor of, किसका फेक्टर, x-4, minus 5x-3, plus 11x-3, minus 3x, plus 6, यह भी इस भाई साथ क्या हो जाएगा, फेक्टर हो जाएगा, समझ किया, और जब यह फेक्टर हो गया, तो अब हम लोग क्या कर सकते हैं, कि इस से आप इसको इसको इडिवाइड कर लेजिए, तो फिर अगला दो फेक्टर आपको मिल जाएगा, तो दिवाइड कीजिए, इस स्कॉर मानस 3 X पर लग तूब, दिवाइड करना है, x पे पाउड पूर मानस 5 X क्यूब, पलस 11 X स्कॉर, मानस 38 पलस 6, कितना बारे में खाएगा, x स्कॉर बारे में खाएगा, तो X पे पावर 4, minus 3X cube, plus 2X square, minus plus minus, minus 2X cube, और पलस, 9X square, minus 2X, तो minus 2X cube, अच्छा, ये भी उतारियेगा ना, minus 13X plus 6 भी उतारियेगा, और 3 दूने 6, plus 6X square, और कितना होगा, तो दूने 4, minus 4X, ये पलस, ये मानस, और ये पलस, ये क्यां से, तो 3X square, minus 9X, पलस 6, इस बार तीन बार में लगेगा, 3, तो कितना हो जागा बोलिये तो, 3X square, minus 3, तो 9X, पलस 6, minus, पलस, मानस, यानि कि 0, therefore, X पे पावर 4, minus 5X cube, पलस 11X square, मानस 13X, पलस 6, बाराबर, इस बोनो का मल्टिपल, यानि कि X square, minus 3X, पलस 2, और X square, minus 2X, पलस कितना हो गया? समझ गे? पलस आपका 3, और ये भाई साथ तो अपने आपनी एक फेक्टर है, ये भाई साथ, एक मानस 1, और, एक मानस 2, और देखें तो ये फेक्टर में खुटता है, क्या? तीन एक मानस 3, और तीन से एक गया फी, दो, यानि कि X square, समझ गे? X square, minus 3X, पलस X, पलस 3, ये ना, तीन एक मानस 3, तीन से एक गया दो, कोई भी शाईन आपका इवेल नम्र में आना चाहिए था, कोई भी शाईन आपका कितना नमर में आना है, इवेल नमर में, जबकि minus 1 पर आया है, ये और ओड नमर है, और पलस 3 जो और आया है, जो कि आपका ओड नमर है, तक ये solve भी ने होगा, यानिक इसके factor बनाने से solve नहीं होगा, जब factor से solve नहीं होगा, तो हम लोग के पास दूसरा भी option है, हम लोग दूसरे option को apply करते हैं, तो क्या लिखिएगा? हाँ, therefore, और यह जो है, आपकार कितना हो गया, बल्किल के since, since x to the power 4 minus 5 x cube plus 11 x square minus 30 x plus 6 equal to 0 है न, therefore क्या हो गया? x minus 1, x minus 2, x square minus 2 x plus 3 equal to 0 है, implies x equal to 1, x equal to 2, और x square minus 2 x plus 3 equal to 0 है, यहां से दो रूप तो आपको पहले मिली चुका है, और अब आपको यहां से solve करता है, x square plus b x plus 3 equal to 0 है, न, आपके पहां से x square minus 2 x plus 3 equal to 0, x बराबर minus b, plus minus under root b square, minus 4 a c, और 2 a, समय गया? by आपको हो गया, 2 a, finally आपको क्या मिला देखे तो, finally आपको मिली गया, x equal to, minus x minus plus, plus minus, 2 दूनी 4, 4 और 4 a, 12, 4 से बारा गया, minus 8, न, इन आपको, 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 यहां पर a और i square लिख सकते हैं, by 2, यहनि की 2 plus minus 2, हां, i बाहर, और कितना, 2 root 2 by 2, जो से काट लिजे, 1 plus minus, root 2i, समय गया, 1 plus minus root 2i, समय गया, 1 plus minus root 2i, समय गया, तो जो root यहां पर मिल गया है, और जो root आपका, पहले आ चुका है, x बराबर 1 और x बराबर 2, तो चार पावर था, तो चार रूट मिला चाहिए, और इस परकास हम लोगों को चार रूट मिले चाहिए, क्या लिखेएगा, लिखेएगा, शो, हां, और, रूट रूट आर, एक एक आया था, दो आया था, 1 plus root 2i, और 1 minus root 2i, और यह थी आपका हो गया, चार रूट हम लोग इसको निकल, कोई दिक्कत परसाज़े नहीं हो गया आपको, अब आप इसको नोटे, आए, आए, अब हम लोग नेक्स्ट को सॉल्ट करते हैं, क्या है, नेक्स्ट कोश्टन, काता है, इक्सट रूट पावर 4, पलस 20x2, पलस 143x2, पलस 430x, पलस 462 इकोल टू, और इसको जो सॉल्ट करना है, इसमें लिखा हुआ है, by removing the second term, यानि कि second term को हम लोगों को remove करना है, तो second term आपका कोन सा है, 20x2, यानि कि x2 बाले term को आपको हटा कर इसको सॉल्ट करना है, समझें, x2 बाले को हटा कर आपको सॉल्ट करना है, तो ऐसे केस में, ऐसे केस में आपको सबसे पहले इसके रूट को reduce किजिए, यानि कि जो equation है ना, इस equation को आपको transform करके बनाना पड़ेगा, समझें, इस equation को कैसे बनाना पड़ेगा, transform करने के कई सारा तरीका है, increase करना, decrease करना, reciprocal roots, multiply करना, roots को कई सारा तरीका है, तो हम लोग इसको solve करेंगे, इसके roots को reduce करेंगे, roots को क्या करेंगे, reduce, जिस प्रकार से काड़ान मेथाड में करते हैं, बिल्कुल उसी प्रकार से यहां पर हम लोग reduce करते हैं, तो कैसे solve किजिएगा इसको, हम लोग लिखेंगे solution, solution, given equation is, इतना है बोले तो, x पर पावर 4, बलस 20x2, 143 x square, 430 x, बलस 462 इक्वार तो 0, इसका नाम देजिए 1, और transform करने में अभी क्या बोले क्या करेंगे, इसके roots को reduce किजिए, ठीक, reducing the roots of equation 1 by x, for this, we put, हाँ, क्या put किजिएगा, तो y बराबर x minus x, that is, x बराबर कितना, y plus x, बराबर आपका होगा y plus a, इस चीश से हम लोग इसके roots को क्या कर रहे हैं, हम तो इसके roots को reduce कर रहे हैं, समयज़के, और अब क्या किजिए, इसका value आप one में रख, वर में रखने से देखें क्या मिलेगा, तो one implies x के जगह पे y plus x पे power 4 plus 20, x के जगह पे y plus x पे power 3, 1, 4, 3, x के जगह पे y plus x पे power 2, 4, 3, 0, x के जगह पे y plus x, plus 4, 6, 2, equal to 0, समयज़के, इतना हो गया, अब देखें हम लोगों को तोड़ना है, 3 power, 2 power का तो formula हम लोग जानते हैं, 4 power का तो नहीं जानते हैं, तो 4 power कैसे चूटेगा, इससे, नहीं, वैसे तोड़ियेगा, तब तो honors की विद्यारती हैं ना, वैसे नहीं तोड़ सकते हैं, आपको binomial यूज़ करना पड़ेगा, कैसे, binomial यूज़ कीज़ेगा, पाइनोमियल के लिए कैसे कीज़ेगा, 4 है ना, तो 4C0, पहला पे पावर दोनों का अंतर, समझे, दूसरा पे पावर निच्चे वाला, 4C1, पहला पे पावर दोनों का अंतर, दूसरा पे पावर निच्चे वाला, 4C2, पहला पे पावर दोनों का अंतर, दूसरा पे पावर निच्चे वाला, 4C3, पहला पे पावर दोनों का अंतर, दुसरा पे पावर नीचे बला थे, 4C4, पहला पे पावर दोनों का अंतर, दुसरा पे पावर नीचे बला थे, ऐसे करके हम लोग तोड़े, 4 पावर नहीं जानते हैं, इसे तो 4 पावर को तोड़ दिये, तीन पावर तो हम लोग जानते हैं ना तीन पावर जानते हैं तो इसको लिखें तीन पावर को कैसे लिखें गोले तो पलस 20, A पलस B का होल क्यों? A Q पलस 3, A स्क्वार B पलस 3, A B स्क्वार पलस B क्यों? 1, 4, 3, Y पलस S जानते हैं ना? A स्क्वार पलस 2 A B पलस B स्क्वार तोर दीजे तो 430, 430 Y और 430 S पलस 4, 6, 2 इकोल तो आपका हो गया 0 4, 6, 2 इकोल तो 0 अब देखें अब आपको जो है तोड़ना है इससाद के वेलू लिखना है तो वेलू कैसे लिखेंगा? देखें 4, C, 0 किसके बराबर होता है? 1 के बराबर नीचे 0 फेलू 1 हो जाता है 4, C, 1 4, C, 1 कितना होता है? 4 होता है 4, C, 2 तो कैसे तोड़ने का तरीका? 4 बटे 2, 3 बटे और जैसे ही नीचे 1 आजाए समझे? जैसे ही नीचे 1 आजाए आप छोड़ देजें इतना बराबर में कटेगा? 2 3 दूना? 6 4, C, 3 4 बटे 3 3 बटे 2 2 बटे 1 यह दूनों कैंसे कितना हो गया? 4 और 4, C, 4 उपर, नीचे समान भेलू कितना होता है? 1 समझे? उपर, नीचे समान भेलू कितना होता है? 1 तो एक होता है तो एक होता है अब देखें तो कितना हो गया इंप्लाइज 4C0 4C0 एक है छोड़ दिजे यह रहा वाई पे पावर फोड़ एड़ी गुट एस पे पावर जीरो एक छोड़ दिजे 4C1 4C1 का मतलब कितना हो गया 4 Y पे पावर 3 और H 4C2 कितना है 6 Y पे पावर 2 H पे पावर 2 4C3 बोले कितना है 4 Y H पे पावर 3 4C4 एक छोड़ दिजे Y पे पावर 4-4 0 फोड़ दिजे और H पे पावर 4 बोला है H पे पावर 4 फिल इसको बोले तो तोड़ दिजे तो 20 Y Q पलस 20 Y कितना है 6 Y स्क्वार H फिर बोले तो 60 Y H स्क्वार फिर बोले तो B X Q फिर बोले तो 143 Y स्क्वार ये दो से कुना होगा ना 14 28 23 2 6 Y X 143 X स्क्वार पलस आपका होगया 430 Y जोड़ तार को पीश एच और 462 इक्वार तो आपका होगया प्रॉप लिख दीजे जो की एक ही जगह पर है ठीक है एक ही जगह पहले लिए और वाइट्यू ले लिए यहां से क्या मिलेगा को रहे है यहां पर न मिलेगा यहां पर क्या मिलेगा पलस 20 अब तो नहीं नहीं है अब तो नहीं है ठीक को पलस य स्कार यहां से शिक्स एफ स्कॉार लेखें कि गरवर्णा हों य स्कॉर यहां से खाले जगहां से करवण होगा ना तो दरोणा जैंगा साथ है और Y स्कूर देखे तो यहां से 143 143 और अब तो नहीं है और अब आपका जो है वाई वाई देखे तो यहां से 4H क्यूर वाई यहां से 60H स्कूर वाई यहां से 2H 6H एक यहां से यहां नहीं यहां से कितना 430 और अब तो आपका जो भी मिलेगा कॉंस्टेंट मिलेगा कितना बोले तो एस पे पाउर फोड़ पिर यहां से कितना बोले तो 20H क्यूब पिर यहां से यहां से यह नहीं कि 143 इस स्कार्ड और पिर यहां से 430 जान्स तो पीच्ध और आपका पूर एक्सक्टू से कितना हो गया इस इक वर तो आपका हो गया जीरो ठीक कर देखे हम लोगों को क्या मूंकर ना है यानि कि इस चीज को रिमूब करना तो इसको रिमूब करने के लिए इसके को क्या करना पड़ेगा जीरो के बराबर है यह तो क्या लिखेंगे और रिव्यूज सकेंट तर्म कि वोग रिमूबी कि सब्सक्राइब पुट कि क्या पुटेंगे जोरें प्लस्ट वंची और पूजियो डेटीज को एक लिखेंट माईनस वंटी का नाम यह यह जा है कि एक नाम दिया है और इसका नाम आप क्या किजिए दो नंबर तो तो इंप्लाइज तो इंप्लाइज देखे तो वाई पे पावर फूर कि यह तो आपका खत्मे हो जाएगा और जारा मुजवानी फटाफट सॉल किजिएगा ठीक यहां पर आप मैनस पांस की स्क्वार ठीक हम क्वार भाव बोचेज मोबाइल मिकाल के जरा हुआ है श्याज केश्थि फटीशन हमां कि फैस चोंकं प्रफटाईर लिखेंगे तो द लिखेंगे चोंग सबर्सुं असिम में उर्टे का फाल गश्या का श्यआ 주ama Σब्सक्यिश मैनस तीन समंशंव पिश्य expressed on प्लस 143 किजिए कितना है मैंने स्टेवन याने कि मैंनस सेवन वाई स्क्वार चीए अब सुनिये अब देखे पचे पचीश कुंचे सावा सो सवा सव चो कि कितना जी पांसो मैंनस पांसो लिखे मैंनस पांसो ठीक और पचेश पचीश पचीश शके देड़ सो देड़ सो किजिए पलस देड़ सो पलस पलस प्लिख देड़ सो पलस और फिर उसमें चार सो तीस पलस किजिए कि चार सो तीस पलस कि और कितना है हां तेहत्तर याद रखिएगा तेहत्तर याद रखिए ठीक साफ लेकित तो यहां पर पांस ना बचीश पंचीश सवा सो सवा सो चो के मैनस पांसो लिखे मैनस पांसो लिखे मैनस पांसो एक सुरू से किजिए ना मैनस पांस प्लस पांसो भा और आज मालश पॉचेश पांसीश चाके वही तु इतना आया कि चौंदा सब तीश और फिर आप ऐसा किजे देखें च्छोंपांस चे पीश्य कर सुनना और रहा टीन अट पर चालिश टीन तीन हाथ कर रहा चार पांस दसका सब्सक्राइब जिरू यानि कि यह वला जो है ना वाई वला तर्मापकर नहीं बचेगा अब देखें फिर से कितना है हाँ मैनस 5 पर चार तो 25 25 25 अहां 625 देखें 625 हो गया फलास में और 125 गुना दो दाइसो जिरू परचीस सो परचीस सो मैनस में परचीस और कितमें मैनस में और परचीस परचीस को 143 से गुना किजे तो 3 575 चया गुदा 3 575 15 143 से आब चार सो तीस को पाँच से गुना किजे 2 1 5 0 और 400 पांच 5 पांच 5 पांच 5 पांच 5 तसले चार पांच 5 पांच 10 तसले वोलिया तो जीरो पांच छे चार यह मैनस ना तो यह दोनों घटाएगा तो बारा पलस में कितना बचाएगा बारा पलस में कितना बच गया बारा इक्वाल तू जीरो समझे यह आपका आया ठिक यह भाई साथ आया और अब क्या कीजिए आप देखें तो फेक्टर बनता है क्या बारे कम बारा चार यहीं बारा और चार तिन सा क्वाल फेक्टर बने गया तो आपका इतना हो गया y पावर 4, minus 4y स्क्वार, minus 3y स्क्वार, plus 12 equal to 0, y स्क्वार common, y स्क्वार minus 4, or यहाँ पावर, minus 3 common, y स्क्वार minus 4 equal to 0, तो y स्क्वार minus 4, y स्क्वार minus 3 equal to 0, y स्क्वार equal to 4, or y स्क्वार equal to 3, y equal to plus minus 2, और y equal to plus minus root 3, यहनि कि y equal to 2 minus 2, 3, root 3, और minus root 3, यहाँ यहाँ, y के कितना value मिला, 4, लेकिन y तो हम लोगों को नहीं निकालना था, अब relation देखें तो x बराबर कितना है, y plus h, अब देखें तो यहाँ जो है, आपका relation, यहीं पिलिके relation, चुकि x बराबर y plus h है, y plus h, लेकिन h आप क्या निकाले, h बोलिये तो, h तोहाँ निकाले, h कितना निकाले है, minus 5, यह भाई साथ कितना हो गया, minus 5, बराबर देखें क्या होगा, पहले पहला वाई रखें तो, पहला वाई कितना है, 2, तो 2 minus 5, फिर कितना है, minus 2 minus 5, हाई या नहीं, फिर कितना है, root 3 minus 5, और फिर minus root 3 minus 5, that is x बराबर minus 3 minus 7, और यह जो है, minus 5 plus root 3 minus 5 minus root 3 आया, या नहीं, एक बाद पहले match कीजे तो, जड़ा match कीजे तो इसको, तो देखें, बिल्कुल मैं answer को मिलाया, यही आपके answer, यानि कि यह जो आपका equation दिया हुआ था, इस equation का जो solution हुआ, और solution किस प्रकार से हम लोग निकाले, तो second term को remove करके, और वो solution क्या मिला, minus 3 minus 7, minus 5 plus root 3, और minus 5 minus root 3, 4 degree के equation था, तो 4 solution मिलना चाहिए था, और हम लोगों को 4 solutions मिली गा, और यही हम लोगों को क्या हो गया, answer, समयची, यही हम लोगों का answer हो गया, अब आप इसको load किजे, और फिर हम लोग पढ़ते हैं, कार्डन मेथाड़, आए हम लोग अब इस क्यूबिक एक्वेशन को कार्डन मेथाड़ से सॉल्व करते हैं, समझे इस क्यूबिक एक्वेशन को, हम लोगों को solve करना है, और किस मेथर से solve करना है, तो solve करना हम लोगों को कार्डन मेथाड़ से, तो अब सबसे पहले एक बार बताईए कि कार्डन मेथाड़ से solve करने के लिए, होना चाहिए ज्यानि की उस चीज्स को हम लोगों को क्या करना है रिमूव करने की लिए कुछ तरीक हम लोग पढ़े थे क्या तरीका पढ़े थे सबसे पहले इसके जो है रूट्स को वंडों रिडूस करते हैं समझ गे X से रिडूस करते हैं किसे रिडूस करेंगे X तो क्या लिखेगा लिखेंगे Solution Even cubic equation is क्या दियावा बोलिये तो X cube minus 3 X square minus 10 X plus 24 equal to 0 ठीके क्या किजे, reduce the roots of the equation by h. For this, we put y बनाबर x minus h. y बनाबर क्या पुट करेंगे? x minus h. Therefore, x बराबर कितना हो जाएगा? y plus h. और अब देखें, तो one implies कितना हो जाएगा? x cube, याने कि y plus x का कितना whole cube? minus 3, y plus h का square, minus 10, y plus x, plus 24 equal to 0. इसको तोड़ दिजे. a cube plus 3, a square b, plus 3, a b square, plus b cube. हाई याने, minus 3, minus 3, a square plus 2, a b, plus b square, minus 10 y, minus 10 x, plus 24 equal to आपका हो गया? 0, ऐसा कि जाएगा है, y cube देखें तो एक जगा है, y cube लिख दिजे, और पलस आप लिख दिजे, y square, और यहाँ पर बाजो में कितना आ गया? 3 x, समझे य, y square, y square यहाँ पर है न, यहाँ बाजो में कितना? minus 3, आप तो हैंने y square, अब आप लिखें जो y, y लिखेंगा तो यहाँ पर क्या बचेकर बोलिए तो? 3 x square, y लिखेंगा यहाँ पर minus 3 दूना, 3 दूना कितना? 6, देखेंगा जरासर भी गरवड़ ना होने, तो पूरा कुछन गरवड़ा जाएगा, और यहाँ पर कितना? minus 10, और अब जो है, कि जितना बच गया, उसको लिखेंगा, यह ले लिए y square, यह ले लिए एक यहाँ बच गया, xq, और एक बच ले हैं, minus 3 x e square, देखेंगा, कुछ फुटे ने, यह ले चुके है, एक यह बचा है, minus 10 x, फॉलर्स 24 इकोल टो, कितना हो गया, 0, मिला लिए जेकुद गरवड़ तुने है, अब हम लोगों को क्या रिद्यूस, क्या खतम करना है, y square को हटाना है, y square को हटाने के लिए, 3 minus h को 0 करना पड़ेंगा, हाया नहीं, To reduce, to reduce, second term, we put 3 h minus 3 equal to 0, that is, h बराबर कितना, 1, h बराबर कितना, 1, इसका नाम देजिजे दो नमबर, इन 2, किसमें put किजेगा, हम लोगों दो नमबर में put करेंगे, समझे, दो नमबर में put करते हैं, देखें तो क्या मिलता है, put करके देखिए, बोले कितना मिलेगा, y cube, ये तो 0 हो गया ना, और ज़रा मुझवानी हल कर लिजे तो 1 रखे, 3, ठीक है, और 6 और 10, 16, 3 से 16 गया, मानस 13, यानि की, मानस 13 y, और देखें, ये कितना हो गया, भूले तो 1, एक और 24, कितना है, 25, ठीक है, 25, और 25 से 3 क्या, 22, 22 से 10 क्या, 12, यानि कि पलस में 12 बशेगा, नहीं, पलस 12 इकोल टो कितना हो गया, 0, समझ गया, पलस 12 इकोल टो आपका हो गया, 0, और अब यहां से हम लोग याद किजिए, तो क्या पूट करते हैं, य बराबर, M पलस N, ठीक, तो लेट, य इकोल टो M पलस N, क्यूब बोट साइद, क्यूब बोट साइद, क्या हो जाएगा, य बराबर, M पलस N पे पावर 3, तो य तो बराबर, A Q, पलस पलस बीक्यू पलस फ्री है भी है यह पलस भी नहीं एट तो वाइट क्यू इकोल टूद लेघू यू पलस एन्ग फिर किसके बराबर हो गया आगे वाइक के बराबर अब सब कुछ एक तरफ लेकर चलिया इसका नाम आप देजिए तिंग नमबर और वाइटू ये लाइएगा कर माइनस 3, M & Y और ये लाइएगा कर माइनस M2 परदस M2 बराबर कितना है जिरू और इस्ता क्या कर देजे नाम देजे चार समझे इस भाइए क्या नाम हो गया 4 और अब 3 और 4 को कंपियर किजिए समय से तीन और चार को क्या करना है संप्यार करना संप्यारिंग थ्री एंफोर कम प्यारिंग थ्री एन फूर वी गें क्या मी लेटर वोलिये तो देखें मानस थ्री एमें मानस थ्री एमें इकोल टो कितना मानस थेरा और यहां से मानस एन फूर प्राबर आपका बार यह तो कैंजिल हो गया तो MN इकोल तो 13 बटे 3 और यहां से MQ पलस NQ बरावर कितना हो गया माइनस बार यहां से भी सौल्ब करने का कई सारा तरीका होता एक तो हम लोग क्वाट्रेटिक में चाहें तो बना सकते हैं और वहां सरूर से ले सकते हैं या फिर क्या कीजिए एक और भी तरीका है वह क्या तरीका है कि MQ माइनस MQ का होली स्कॉर लेकर चलिए तो इतना हो जाएगा फॉर्मुला देखे ए-माइनस दी का होली स्कॉर बराबर मैंनस और मैंनस इतना 4 तो यही पीज़े सो आप बोलें कितना हो जाएगा एक जगा पर MQ और यह भाई सब NQ, यह कितना है, मानस 12, मानस 12 के स्कूर, मानस 4, और इसका मानि कितना है, 13 वट्टे 3 पर पाउर जितना हो गया, 3, तो देखें तो 3 ती आई, 9 ती आई, 27, हाँ या नहीं, सब्सक्राइब करें, 13, 9, 27, हाँ आपका हो गया, एल से हो, फटा फट जाना जो है न, बर बर रहे कितना हो गया, 144 को 27 से गुना करके, 144 को 27 से, तीन है, 888, आइसे नहीं, आइसे नहीं, आइसे नहीं, अलागतर, तीन, हाँ, आँ, यही हो आना, मैं, तीरा को 3 बार गुना कीजिये, 13 गुना, 13 गुना, 13 और फिर चार से गुना कीजिये, तेरा को किसे गुना गिए कितना आया है तो यह जो है देखिए आठ से आठ गया कितना होता है जिरो आठ से आठ गया कितना जिरो एक जब परिचा लेंगे सद्राइब किसे आठ गया कितना नो इसाथ साथ से तीन गया चार बटे कितना और यह किसमें माइनस में इसमें हो गया मैनस में तो यह भाई साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं इसको आप ऐसा कर सकते हैं देखिएगा तो कि सब्सक्राइब कि बटे ज्री रूट प्री का होली स्क्राइब कर सकते हैं आई स्क्राइब कितना होगा मैनस और सब्सक्राइब इंचाश सकतर के स्क्राइब तो और स्टीन के स्क्राइब नहीं नौट अनौट यह इतना मैं लगता है कोई डाउट नहीं है तो अब दोनों तरह आप इसक्वार रूट ले लिजिए कि दोनों तरह जगा भी नहीं ना फिर दोनों तरह है स्क्राइब नीच जाएगा है एंड और यहां होगा मानस कितना होगया थिक है सेवेंटी आई मानाज ठीडूर्ट ठीजिए अब इसको नोट कीजिए और फिर जो है नहीं हम लोग इसको सौल करके एम और एंड कमान निकालते हैं आप इसको नोट कीजिए पर लेकिए कि देखिए अब हम लोग क्या करते हैं मी कूप पघस एनक्यू बराबर कितना अब काया मैनेस बारा और एंड कूप मानेस एनक्यू बराबर आपका वग्या सटर falar बटे चरी रूट तो एक वार आप जोड़ जीए गा तो किसका वेलू मिलेगा एंड क्यूक का और मैनस कीजे एडिंग बोलिये तो क्या मिलेगा यह दोनों कड़ जाएगा तो एम क्यू पराबर मानस बारा जो सतर आई बाटे फिरी रूट दो से भाग दे दिजे तो एम क्यू बराबर किता मानस छे पलस पैंटीस आई बाटे चिरी रूट जी आया ने और इस प्रकार से एम क्यू पराबर हो जाएगा हुआ आप एलसेम लें एलसेम कितना प्रेंटीस हो गया यहां पहर का परिमिकर्म कर लेज़े तो चिरी रूट थी वर्टे कितना प्रेंटीस कर लिजेगा तो MQ बराबर देखी 18 Ti कितना बोलिये तो 18 छक्ये नहीं देखे रूट 3 कुने रूट 3 कितना हो गयती आज 3 Ti कितना 9 अठाग नहीं बुसक्ता से ना एक सो बाउसर माइनस एक सो बाउसर अप्पला 35 पांच देख पंदर का पांच हाँ एक सो पांच और नीचे कितना हो गया 27 नीचे कितना हो गया 27 यानि कि M बराबर आप ऐसा लिख सकते हैं माइनस 162 अप्पलाश एक सो पांच रूट 3 आई पटे में 3 क्यूब और इस पे पावर कितना क्यूब इस पे पावर 1 बाइट क्यूब आया ने उदर एम का पावर 3 था ती इधर आएगा कितना हो गया यहां तक कोई दिक्कत नहीं और इस प्रकार से आपका एम इकोल टूब कितना हो गया तो वन बाइट थ्री तो पहले आपका बाहर हो जाएगा इसके वज़ा से तीन-तीन केंसिल हो जाएगा और क्या बचेगा माइनस 162 पलस 105 रूट 3 आई और इसके पावर कितना वन बाइट 3 यह तो एम मिला ना आप माइनस करते हैं सब्रेक्ट करते हैं सब्रेक्टरेंग यह दोनों केंसी तो आपका 2N क्यूब हो जाएगा माइनस 12 यह माइनस हो जाएगा सत्तर आई बटे 3 रूट 3 दो से भाग दे जिए एनक्यू पराबर माइनस 6 और माइनस कितना हो जाएगा माइनस 35 आई बटे 3 रूट 3 तो एनक्यू पराबर आपका 3 रूट 3 यह सेम हो गया ना सेटी 18 माइनस 35 आई शिरी रूट 3 से उपा निचे गुना कर दिजे तो सेम आएगा सिर्फ आपका बीच में माइनस हो जाएगा माइनस 162 माइनस 165 रूट 3 आई बटे में कितना 27 तो एन बराबर माइनस 162 माइनस 162 बटे 3 पर क्यूल कूरे पर कितना 1 बैठी हो गया है और इस परकार से एन बराबर माइनस 162 बल्के पहले आप 1 by 3 को बाहर कर लिजे 1 by 3 बाहर और बुलिये तो क्या हो गया माइनस 162 माइनस 105 रूट 3 आई और इसके पावर कितना एक बटे 3 और अब आप इस पे एक चीज़ चेक किजे कि इसके एक बटे 3 एक बटे 3 मिलीगा मानस 162 मानस एक इसक बाहर यह से में है बर दस्विक किसका पलस मायनस का तो परख रख ना पर एक उस्वाइब कि जेगा तो दूसरा आपको आपका आजाएगा लिट मानस 162 पलस 105 रूट 3 आई बराबर इसके जगर पर क्या लिजेगा एक अब पलस यहां पर पी रूट 3 आई रूट 3 इसलिए लिए क्योंकि यहां पर पावर में कितना है यहां पर रूट 3 और इसका पावर में एक वट्टे तीन धाना एक वट्टे तीन पावर को हम लोग इतना मंग दो क्योंकि अब हम लोगों को इसको सॉल्व करना है अब क्यूब पावर कर दिजे दोनों तरफ क्यूबिंग बोद साइज क्यूबिंग बोद साइज तो मानस 162 पर एक सब्सक्राइज रूट 3 आई बराबर एक पर रूट 3 पर पावर कितना हो गया और इसको एक पर बी क्यों होल क्यूब पर तोड़ दीजे हां या नहीं तो तोड़िये गा पर कितना हो जाएगा एक्यूब पलाज 3a2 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 2b3a2 2b3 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 i2 2b3 2b3 i2 2b3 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 3b3 2b3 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 3b3 3b3 2b3 3b3 3b4 अब देखें इतना हो गया ना अब देखें तो क्या मिलेगा समझें देखें बिना आई बला क्या है एक यू ठीक और यह भी बिना आई बला होगा अब पलस पलस जो है आई बाला इस दोनों से मिलेगा यहां पर पाइड़े आई कोमा लेगा तो क्या मिलेगा इसलिक और यहां से यहां से यहां से भी आपका च्री रूट ठीक होगा क्योंकि रूट ठीक क्यों प्राबर मैनस जूप और यहां को बिक्राइब होता है इसलिक और विट प्राबरिंट उबलायि क्या होगा較 माइनस यह बहें तो कितना बराबर माटकर 162 पलस 105 रूट 3 आई बराबर यहां से कुछ कोमन ले लिजे A कोमन आ रहा है तो A स्क्वार माइनस 9 B स्क्वार और पलस रूट 3 आई आपको कोमन चाहिए तो रूट 3 तो कोमन आ यह रहा है हाँ यह नहीं तो देखे तो 3 रूट 3 और B B कोमन आ रहा है हाँ या नहीं और I B ले लेंगे बाद में 3 रूट 3 गया बी गया तो क्या बज़ गया A स्क्वार 3 रूट 3 गया B गया आई मानस B स्क्वार और A आई जो आपका है नहीं तो यहां तक तो होब कि पोई दिक्त नहीं आप दोनों तरफ जोए न रियल और इमेजमेरी पार्ट को एक्वेट करते है यहां और इमेजमेरी पार्ट इक्वेटिंग रियल एंड इमेजिन नरी पार्स यहां ते कितना A A स्क्वार मानस 9B स्क्वार किसके बराबर 162 माइनस में और यहां पर I के बाजू में 3 रूट 3B A स्क्वार मानस B स्क्वार और इभार आपका है 105 समझी 105 रूट 3 तो इदा तो कटेगा, काट देजिए तो A A स्क्वार मानस 9B स्क्वार बराबर मानस एक स्क्वार यहां जो है रूट 3 रूट 3 केंस लिए भी कटेगा 10 कि नौ 15 कि यानि कि B A स्क्वार मानस B स्क्वार बराबर अब यहां पर आपको हीट एंड ट्राइल मेथड यूज़ करना पोड़े समयज़ गए हीट एंड ट्राइल मेथड यापको यूज़ करना 162 को आप कैसे लिख सकते हैं एक दू एक्टर तोड़िए दो तीन से भाग लगेगा हाँ तीन से लगेगा चार से नई चार से लगेगा छे से लगेगा ठीक छे से लगेगा हाँ यादे रहत है और साज दू आप चोदर साद से नहीं आठ से देखे तो आठ से नौ से हाँ नौ से लगेगा नौ से लगेगा समच गेदा नौ से लगेगा 10 से नहीं 11 से 12 से 12 एक कं 12 4 दू 13 से सब्सक्राइब सब्सक्राइब देखें तो चांवाग में लगना चाहिए छांति देखें सब्सक्राइब चार को ना चार को चार को चार को दोख रहा चार के लिसके शॉजब कर शॉजब दूश्बूशे पान्च पर आएगा उस्वाइगा कि इसके तरीका बता देते हैं जैसे कि तरीका 162 है ना देखें पहले दो सीखिलाइए कितना आठ और कितना एक फिलतीन से करें तरीका सथाइस फिर केंशरी नोगिया अनुश्य के तराद किसका नुव ओतव नौन रखर सब्सक्राइब सब्सक्राइब समझगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि इतना सब्सक्राइब और आपका पैंटिस है ना पैंटिस के एक पांच साथ और पैंटिस हाँ या नहीं कितना खाएगा अब आप हीट एंड यूज करना कि किसका क्या लेने से आपका सौर्व होता और उसी को पकड़िये जो ज़्यादा असान होगा जिस्से देखें ये जाना अवार्व कि यह जाना आइसान तो पहले दोनों वन वन पकड़ पकड़ी तो फिथ हता है ये ववन विवन हॉन आया नहीं कि ये वन और फिवन कि यह एवन विए तो यह एक के जगह रखे तो नहीं पछले कि दिलों कि तो फॉर्ट है इसका जो है इसका प्रकर यह तो इसमें कम सेक्टर रहें ना वी को प्रक्राइब तो पांच पकरेगा इसका एक पकर यह देखिए एक पकड़ी एक से 25 गया कितना मानाश 27 अच्चविस और पंचे एक सोग पैंटीस दुगम से कम ने आएगा छोड़ दीजे दो पकड़ी ये तो एका बी पांच है ना पांच दो दुनी चार चार से 25 गया एक किस नहीं बहुत कम है ना नहीं पकड़ा रहा है तीन पकड़ी ये तो ये पांच है ना तीन ती ये नो नो से 25 क्या है सोला है सोला गुना पांच सोला पंचे इस नहीं इसका छे पकड़ी ये तो लाइन उस्तर्थी पकड़ी है तो अधाः अधा इसका िसका विए तो फ़ोस्ताय के विए हैं और ये से ही तो आए कैसे तो नहीं बात पन नहीं है ना शेर और एक यह बाइशाब एक लिए खोड़ दीजे और एक क्या लिए छे अचा के शत्तिस और वी कितना लिए एक शत्तिस एक गया पैंटिस एक इस इस इतना हो गया जाने कि शे और एक से बात बने लेकिंद आपको दोनों पर से फीट होना चाहिए ना अभी तो ट्राइए एक जगह किया दूसरे लेकर ट्राइए तो यहां पर आप एक जगह क्या ले रहे शे ठीक है और शाके शत्तिस और यहां पर एक शत्तिस नों गया इस्वाइश विए तो चोई नहीं है तो यह जो यहां यहां यानि मैस को छे और एक करेगा आपको चिन मैस कराना कौन सा पलास और कौन सा माइन पहले जो है इसी को पलास और इसको माइनस लेके चले तो एक के जगा माइनस लेकर ने पड़ेगा और यहां पर यहां से कि यहां से मांड़ से फर्क पर जाएना इस फर्क पर जाएगा ना और आपको तो प्रण पर ला चाहिए लेकिन इने भी बिरेफाइट कर लिजिए ए सब्सक्राइव जाके ते ने पड़ेगा यानि कि हीटन में तर्म से आपका यह कि हीट एस हॉट निए कि ये बराबर माइनस सिक्स और वी बराबर कितना हो गया इस तरह से करके आपको प्राय करना ही पड़ेगा हमेजिए ठीक है इसको नोट कीजिए फिर मिटा कर आपको बताते हैं नोट कीजिए कि अब क्या किजिएगा बोलिये तो अब जो है यह और भी तो हम लोगों निकाल लिए ना यहां पर बेलो रहे हैं समझ गए तो क्या लिखेंगा ध्यार फूर्ट ट्यार फूर्ट माइनस वन सिक्स्टी टू पलस एक सो पांच रूट थ्री आई पर पावर वन मैं थ्री बराबर ए एक इतना निकला माइनस सिक्स पलस प्लस फी पी तुवन हैं छोड़ दिजे रूट थ्री आई पलस कितना हो गया रूट थ्री आई हाया नहीं और इस प्रकार से अब आप एम लिख सकते हैं एम के जगह पर क्या लिखेंगा दियर फूर एम इकल टू वन बाइ थ्री और फिर ये चीज है ना है या नहीं और इसके जगह पे आप क्या लिखेंगा माणस के पलस रूट थ्री आई एंन एक वर टू कितना वन बाइ थ्री इन देके सेम चीज है किस सीज का फर्क है माणस का यहाँ पर भी माणस के फर्क हो जाएगा मानस 6 और मानस root 3 आई मानस 6 और मानस कितना हो जाएंगा root 3 आई हाई या नि और इस प्रकार से हम लोग M और N को निकाल दें और M और N तो Y बराबर यह क्या है याज कीजे तो Y बराबर M पलस N है न तो Y बराबर M के जगर पर 1 बार 3 मानस 6 पलस root 3 आई और पलस 1 बै 3 और मानस 6 मानस root 3 आई हो जाए ठीक है और फिर बोलिये तो क्या मिला तो ये तोनों भाई साब केंसिल तो Y बराबर M पार 2 और यहां से कितना जी यहां से भी M-2, M-4 यानि कि Y बराबर M-4 आगया Y बराबर कितना जा M-4 तो x बराबर बोलिये तो क्या था चुकि x बराबर आपका था y मैनस नहीं नहीं y पलस क्या था x अन x बराबर तो y मैनस 4 y मैनस 4 या ऐसा किज़ें यहां पर मत किज़े वो बाद में करेंगा अब ही आपका y बराबर कितना मैनस 4 आ गया न आप तो y-4 आपका क्या हो जाएगा ये वो फेक्टर हो जाएगा उसको पाद में कीजिएगा क्या लिखेगा therefore therefore y plus 4 is a factor of कौन सा क्यूबी कीप टिशन है बोले तो कौन सा क्यूबी कीप टिशन है y2 नहीं नो y2 तो एक टूबला जेखें वाई क्यूबला के तो इससे क्या करना है इस से क्या किजएगा भाग देना इनगा इसको मिटा लेते हैं तो अब क्या किजेगा बोलिए तो यहाइप पलस पूर से किसमें भाग देना है कि इसमें भाग देदीजे तो याद किजे आपको तरीका सिखाया है कौन सा में था है सिंथेंटिक डिविजा इदर आपका माइनस यहां पर यहां पर यहां पर 12 यह उतर गया उना की जेगा तो माइनस शार जोड़िये तो माइनस शार चर्चों के सोल कितना जी तीन और चार पी आई 12 वेलू जीरू यह आपका रिमेंडर हो जाता है और यह आपका पॉर्शन तो पॉर्शन इकोल टू कितना मैक्समम पावर है तीन ना तो दो पावर एक कम पावर से शुरू हो जाता है तो 1 इंको वाई स्क्वार मानस 4 इंको पावर घटाते जाए यानिक वाई स्क्वार मानस 4 वाई पालस 3 इसका फैक्टर बनाए तो तीन एक हम तीन तीन एक चार फैक्टर बना ग्याना वाई स्क्वार मानस 3 वाई मानस वाई पालस 3 तो वाई कोमान वाई मानस 3 मानस 1 कोमान वाई मानस 3 तो वाई मानस 1 वाई मानस 3 therefore आपका y q minus 13 y जोड 12 बराबर है क्या मिला बोलिए तो कितना बराबर 0 है न तो that is इसके जगा पे आप क्या लिख सकते हैं y minus 1 y minus 3 और 1 to y minus 4 न बल्के y plus 4 y plus 4 equal to 0 हो गया y equal to 1 3 और कितना minus 4 y equal to 1 3 और कितना हो गया minus 4 but but x equal to कितना है y plus है यानि कि y plus x का भेलू क्या निका ले थे चेकीजे तो x का भेलू 1 निका ले थे 1 हो गया therefore x equal to 1 रखिये तो 1 जोड 1 फिर 3 जोड 1 फिर minus 4 जोड 1 यानि कि 2 4 और minus 2 that is that is roots of the given equation r क्या क्या मिला सबसे पहले minus 2 फिर 2 और 4 तो 3 root मिलिया क्या क्या मिला minus 2 तो और 4 हाँ यानि एक उपर answer मिला लीजे तो तो एक सब्सक्राइए minus 3 2 4 है जी अच्छा ये minus 3 होगा ना हाँ या नहीं ये कितना होगा minus 3 नहोगा तक ये कितना होगा बोले तो और मायनस ठीशन होगा देए यह जो है आपका कितना मिलेगा जो और अरो ब्रॉक मेरह यहीं दिया हुए और माइनस ठीशन और फोर आपका यह च्या मिला सलूशन मुले बोगत कोई दिक पॉई परसाने नहीं होगी आपको तो मिसको नोट किजिए और पिर प्रभाकर मैक्स अपकी आज हम लोग इस लाइब शेशन में मोड्र अलजेब्रा यानि के एक बहुत ही important पढ़ेंगे और वो त्योरी है वो ओर नहीं आपका लगैंजेश फ्योरम का नाम है लगैंजेश फ्योरम प्यारे बच्चो यह लगैंजेश फ्योरम abstract algebra का बहुत ही important topic है एक तो इससे direct theory भी पुछता है theorem पुछता है इससे related कई सारे question पुछते हैं और साथ ही साथ प्यारे बच्चो अब सर मैं देखता हूं कि इससे objective भी आपका आता है तो आईए हम लोग पहले इसके statement को देखते हैं समझते हैं और फिर इस theorem को पुरूफ करते हैं मैं आपको बता दूँ कि कई बार examination में state main लिखावार रहता है और कई बार direct लिखावार रहता है state and proof Lagrange's theorem यदि statement लिखावार है तो आपको statement लिखने के जरुवत नहीं है डारेक्ट पुरूफ कर देना है और यदि यदि statement नहीं लिखावार है तो प्यारे बर्चो यदि question आता है state and proof Lagrange's theorem तो आप डारेक्ट पुरूफ लिखेगा तो आपका काम नहीं चलेगा उसके लिए आपको statement लिखना बहुत नहीं अनिवार हो जाता है जरूरी हो जाता है तो क्या statement है statement क्या कहता है इस चीज को हम लोग समझते हैं क्या है The order of each subgroup of a finite group G is a divisor of the order of group G that is if G is a finite group of order N and H is a subgroup of order N then M divides N then M divides N इस चीज को पहले मैं आपको समझाता हूं ये कहना क्या चाहता है कहना ये चाहता है प्यारे बच्चो कि एक गूरूप आपका G समझे एक गूरूप आपका G है और ये G आपका finite group है समझे एक गूरूप G है ये गूरूप आपका finite है और इसका order N है इस group का order N है तो H जो कि G का एक subgroup है जिसका order M है तो यह जो आपका subgroup का order है यह group के order को भाग देगा समझगे यानि कि M भाग देगा N को M किसको भाग देगा तो M भाग देगा आपके N को यानि कि order of subgroup भाग देगा order of group कहने का मतलब है कि M भाग देगा N को M divides N समझगे M divides N इस दोनों में से कोई भी statement आप लिख कर काम चला सकते हैं और हां कोई जरूरी नहीं है कि एकदम line by line word by word आप यह statement लिखे ऐसा कई बार नहीं हो पाता है तो आप इस चीज़ को समझिए और अपने भासा में statement को लिख दिजे वो आपका मान रहेगा भेली रहेगा ओप कि आपको अभी कोई दिक्कत कोई परसाने नहीं हुई होगी और प्यार बच्चों में आपको बता दो इस चोरी को पूरूप करने से पहले जो आपका basic concept होना चाहिए basic concept का मतलब finite group क्या होता है गुरूप का order क्या होता है सब गुरूप क्या होता है सब गुरूप का order क्या होता है कॉसेट क्या होता है लेफ्ट क्या होता है होग कि इस सीज को आप अच्छी तरह से भली बाती जानते हों क्योंकि मैं पिछली क्लास में ये सब आपको बता चुका हूँ तो आपको जो बेक्ग्राउंड का जानकारी होना चाहिए आप भली बाती जानते हैं और यदि आप नहीं जानते हैं आप मेरा पिछला वीडियो देख लिजेगा आपको भली बाती सरकु समझ में आ जाएगा ठीक है आए इस चीज़ को आप हम लोग प्रूफ करते हैं will proof Let G be a funny group of order एंड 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 वी इस सब्सक्राइब जी आपका एंड पनाई गुरूप है और एंड और एंड इसका सब्सक्राइब जी है एंड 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 और एंड गुरू आल एंड गुरू एंड एंड गयं के शुन तो डैट एंब डिभाइट्स तब हम लोगों को दिखाना है कि एम भाग देगा यानि कि एम डिभाइट करेगा एन को इस चीज को हम लोगों को दिखाना है ठीक है दिखाएए चलिए बेरे गुड लेट तो order of h equal to m चुकि h का order m है इसका मतलब की h में m elements है suppose suppose h1 h2 h3 dot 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 hm rm elements of h हम लोग माल लिए कि h में चुकि order of hm था यानि कि h में m element है और उस m element को हम लोग ले लिए h1 h2 h3 dot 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 h ठीक है यह हम लोग ले लिए ठीक चलिए very good let a belongs to माल लिए क्या कि a आपका g में इस g में क्या है g में एक element हम लोग ले लिए a समझे g में एक element क्या ले लिए g में एक element ले लिए a ठीक लिखेगा then a h will be left coset of h in g अभी मैं आपको बता रहा था कि left coset का जानकारी हम लोगों को होना चाहिए और बिल्कुर होना चाहिए क्योंकि इसके पहले हम लोग पढ़ चुके है तो a आपका g में है और h आपका g का सदुरूफ है इसलिए a h आपका h का समझे a h left coset होगा और किसका h a h h का left coset होगा और left coset किसमें होगा तो left coset आपका होगा g समझे ये left coset किसमें होगा तो left coset होगा आपका g therefore लिएपूल के एक इकोल टू कितना हो जाएगा एक इस वन ए एस टू ए एस टू ए एस स्थ्री डॉट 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 यह यह आपका एड़िके लेफ कॉसेट इसके बराबर हो जाएगा और सबसे पहले अब हम लोगों को दिखाना है कि एस में यह जो एम एलिमेंट है यह सब का सब इस्टिंग है यानि कि सब का सब अलग है सबसे पहले हम लोगों को यही चीज दिखाना है Firstly, we have to show that AH has M distinct elements. सबसे पहले जिखाना है कि AH में M distinct element है और इस चीज को हम लोग by contradiction दिखाते हैं समझे इस चीज को हम लोग कैसे दिखाते हैं तो बाइं कंट्राडिक्स तर पूर दीश इस वे वे कंट्राडिक्ट्रीश क्यां वे किसकों लोग लोग दिखाना चाहते हैं इस चीज़ को मान लेते हैं और दिखाते हैं कि हम लोग जो माने हैं इसको गलत माने हैं इंप्लाइब लफ्केंशलेशन लगा तीज़े लेफ्क जिवा से आपके खंचल हो जाएगा तो है आई बराबर क्या होगा है इस आई बराबर एच जी माई लेफ्ट केमसे लेशन लॉग और ये किस लियम से हुआ ये आपका हुआ लेफ्ट केमसे लेशन लॉग से है और ह आई एच जे एच आई एच जे ये किसका अलिमेंट है ये एलिमेंट आपका है समझे है एच आई एच जे किसका अलिमेंट है तो एच का समझे है एच आई एच जे किसका अलिमेंट है यह है और आप क्या देखे कि एच में दो एलिमेंट आपका आपस में बराबर हो गया इसमें जहां कि हैए आपका प्राबर को गया है कि यह एक पर या जब ऑब्राबर हो गया और जब एड़क में डो एलेमेंट बराबर हो गया और यहां पर क्लेंब कर रहां थे यानि कि S का order M है, इसका मतलब दो element बराबर है, तो M order नहीं होगा, यानि कि M से कम order हो जाएगा, यानि कि M के बराबर order नहीं होगा, implies order of X is less than M, हाँ, यानि कि order of X is not equal to M, यानि कि order of X आपका जो है, यह M के बराबर नहीं होगा, समझे तो, order of X प्यारे बच्चों किसके बराबर नहीं होगा, यह भाई साहब आपका M के बराबर नहीं होगा, जो कि एक contradiction मिलिगा, समझे तो, यह क्या मिलेगा आपका एक कंट्राडिक्शन क्योंकि हम लोग लेकर चले थे कि आपका एक इसका मतलब यह हुआ यहां में जितने भी आपका एक में जितने भी है यानि कि जो आपका लेफ्ट गोसेट में इलिमेंट है सबका इस्वापका अलग अंपला इस एक एवरी एलिमेंट इंप्लाइज एव्री एलिमेंट और एट आग इस्टिंग्ट यानि कि एसका जितना भी एलिमेंट है यह सब का सबाव का डिस्टिंग्ट समझ गें यहां पर हम लोग लेके चले तो बराबर है लेकिन फिर एजे कंट्राडिक्शन हम लोग दिखा दिए भी तक आपको कोई समझ से कोई परसानी नहीं है तो आप पहले इसको नोट किजे और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं कि अब दो पोप कि अभी तक आपको कोई समस्य परसाने नहीं होगी तो अब देखें अब हम लोग क्या करते हैं कि अब हम लोग क्या जानते हैं इस चीज को पहले लिखते हैं Also we know A-I-H intersection A-J-H equal to 5. A-I-H intersection A-J-H equal to 5. कहने का मतलब है कि दो आपका दो आपका डिस्टिंग्त लेफ कॉषेट में कोई भी आपका कोमन नहीं होता है समझे । कहने का मतलब है है कि लीफ हुआ सब्सक्राइब आप सब्स़ाईए हैं यह या living जो अपका तो आपका अल्ग बॉसे क्या होता है ले Alpha सीश को हम लोग यू कहें कि में फास इसмет में हम लोग पढ़ेते हैं और कॉसेट में क्या का पढ़ेते आए कुछ चीज़ को यहां पर लिखते हैं तो उस चीज़ को लिखते हैं कि सिंज कि जी इज ए कि पानाइट कि जी आपका एक फानाइट गुरूप है और फानाइट गुरूप में यदि एज का लेफ्ट कोसेट की बात करते हैं तो एज का लेफ्ट कोसेट भी क्या होगा फानाइट होगा समझ लिए चुकि जी आपका फनाइट है एक इसका सब गुरूप है तो एसका जितना भी लेफ्ट कॉसेट होगा वो सब का सब क्या होगा फनाइट होगा तो लिखेंगे सिन्स जी इस फनाइट गुरूप तो अच्छो नम्मर ओफ लिफ्ट कॉसेट अफ एच इन जी विल बी फनाइट आपया जाएस यह भाई साथ क्या होगा यह वाए सब आपका फनाइट होगा इसको मण लेते हैं कि यह कर बराबर हो गया तो फ्योरव से हम लोग क्या जानते हैं लिखेंगा एंड वाइट दिखन पोजीशन कि वी है लेफ्ट पोसेट जानते हैं कि जी किसके बराबर हो जाएगा तो जी बराबर हो जाएगा इसके बराबर हो जाएगा यह लेफ्ट डिकम पोजिशन वाराम से जानते हैं और इसका ओडर क्या हो जाएगा तब लिखेंगा व्याबर और फोर ऑडर ऑफ दी एकोल टूट किसका हो जायेगा ऑडर ऑफ एवाट पलस ऑडर ऑफ एटुएज पलस ऑडर ऑफ एकिस एड़ी आपका बराबर है और अफ दी आपका बराबर है सिद्व आप लेट लिए थे और ऊड़ेट यहां इसमें अलबें समझें यह सब्ट में कितना अलबेंट था एम डिस्ट्रिक्ट था तो A1H में कितना element होगा तो आपका M element होगा M इसमें भी कितना होगा M यहाँ पर भी कितना होगा पलस डॉट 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 पलस M ब्राकेट में कितना बार के टाई कितना बार के टाई क्योंकि आपका कितना बार आया कहने का मतलब है यह किसके बराबर हो गया यह M की के बराबर इम्प्लाइज एन ऐन बाइए है पोलाब टू कितना हो गया कि अन पया एकोल टू के शमझे सकने का मतलब है बनी का मतलब और अकुंघ कैस एभी आपको और यह है यह अपको क्या करता है इस प्रकार से क्या देखे कि ऑडर अफ सब्गूरूप क्या करता है और यही तो सब्गूरूप को दिखाना यानि के दाप सब्सक्राइब करता है तो प्यारे बच्चो मैं आपको बता दूं कि इसका जो है आपका सही नहीं होता है कहने का मतलब है कि यदि आपका और अब गुरूप को और अब जी को और अब एच भाग दे तो कोई जरूरी नहीं है कि एच आपका सब्सक्राइब इसकी कोई गरांटी नहीं है कि इस चीज़ को हम लोग एक इजांपल से समझते हालांके शुरी आपका यहीं पर प्रूफ हो जाता है लेकिन मैं आपको अधिशनल बता दें कि दी कंवर्स और इस चोराम इस नोट इस चोराम का कंवर्स तो नहीं होता है कैसे नहीं होता है जब नहीं दिखाना है तो एक आप इक्जांपल से दिखाएं और कि प्रकास है उरुप किस पर समझेए यह आपका ख्रूप गूरूप frend कि एची को लुटू कि वन आई वन और आई इसी का ले लिए जो की जी का क्या है सबसे है जी का क्या है सबसे थिक लेट जी पराबर इतना और एफ पराबर इतना जी इज अ मुल्टिप्लिकिटिफ गुरूप जी इज ए मुल्टिप्लिकिटिफ गुरूप एंड ओडर ऑफ जी बराबर कितना हो गया ओडर ऑफ जी देखिए किसना एलिमेंट है तो चार एलिमेंट है यादि कि जी का ओडर कितना हो गया तो फोर हो गया कि जिसकों लोग़ क्या लिख सकते हैं 2 Intu2 यानि कि order of इक कि ए कॉलरोफ ऐस्थ होगया टू को का जगा पर्जाब करव सकते हैं यानि कि इस कितना हो गया सतफा order of x order of kya हो गया? x यानिकि that is order of z by order of x equal to कितना हो गया? 2 यानिकि g तो आपका x से order of z order of x से divisible है समझे? order of z order of x से divisible है लेकिन क्या? h आपका g का सब गुरूप है क्या? इस चीज़ को चेक किजिए तो यहाँ पर देखिए तो h में आपका 1 और i हो मज़िए? h में आपका क्या है? 1 और आपका i है जो यह आपका मज़िए? जो यह आपका गुरूप है ही नहीं यह आपका एक गुरूप, multiplication पर यह गुरूप तो आपका है ही नहीं ठीक है? बट h equal to 1i is node a multiplicative group लेकिं यह तो आपका जो है, multiplicative group आपका है नहीं, क्योंकि गुरूप में आपको क्या का प्रोपर्टेश चाहिए? तो closer lock closer का बाद आपको identity चाहिए, inverse चाहिए, associative चाहिए, तो यह आपका सारा rule को follow नहीं करता है, किस operation के तहा है, तो multiplication operation के तहा है, और जब यह गुरूप है ही नहीं, तो सब गुरूप कैसे होगा? जब यह गुरूप है ही नहीं, तो आपका सब गुरूप ही नहीं हो सकता है, that is, that is, H is not subgroup of D, यानि कि H जो है जी का सब गुरूप नहीं होता, जब कि order of H, order of G को भाग देता है, लेकिन आपता है जी का सब गुरूप नहीं होता है, यानि कि लेगरेंजिस्टोरम जो है, आपका कनफर्स में डूप नहीं होता है, पोड की प्यारे बच्चों, आपको कोई दिक्त कोई समझता है पूल परसाने नहीं होगी आप इसको नोट किजें और फिर लोग इस चीजोग तब तक के लिए थाइंक्यू धन्वार जय हिंद ो जाखते हैं हिए का है आएग हमलुग नेक्स को सौल्व करते हैं किया है नेक्स को स्टा करता है कि एक गरूप विज़ पॉड़ और फ्योवर एलिमाइंट्स कीजिसरेषरी कहने का मतलब है कि एक गरूप में यदि चार या चार से कम एलिमेंट रहता है तो आपका गरूप और आए का गाख ने का मतल्ला बेंकर मुख्यक्व घृए और यह ने ना तो आ कि लेकिन इसको शीद्ध करना ऑपिले को को चूरिद करना चाहिए मैं इंग Congress the कि एक भुर confusing In the Evo theorem, first we will show that a group in which all of the elements is is its own inverse, then the group must be abelion. In the Evo theorem, first we will show that if you have a group in which all of the elements, then the group will show that you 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 will show that. Let G be a group and let A belongs to J, B belongs to G with A inverse equal to A and B inverse equal to B. A and B are two elements of A and B are two elements of A and B is B. A लावका अपका गुरूप में है तो गुरूप का पहला पॉर्पटेज जो होता है, Closure Lock, AB भी आपका गुरूप में होगा. लिखेंगे, SINCE, SINCE, A, B belongs to G, therefore, A, B कहां होगा, G में, और हम लोग क्या लिखेंगे चलें, कि G में जो भी element हुआ अपने आपका inverse है, लिखेंगे, therefore, A, B inverse equal to A, B, is all the elements of group are its own inverse, तो A, B inverse equal to A, B, लेकिन A, B inverse को हम LEYिखेंगे, B inverse A, B, इसको हम लोग क्या लिखेंगे सकते हैं, इसको हम लिखेंगे, B inverse A, B हो गया, लेकिन B inverse, B के बराबर है, A inverse, A के बराबर है, तो B A बनाबर A B और A B बनाबर B यह दिखा दिये, इसका मतलब की कमुटेटिव हो गया, that is, that is, G is कमुटेटिव, that is, G is an abelian group, इसका मतलब की G आपका जो है, जी आपका एक abelian group है, चिक, कहने का मतलब हम लोग यह दिखाए कि यदि किसी group है, सारे element अपने आपके inverse है, तो वह group आपका abelian group होगा, इसका use अभी हम लोग करेंगे, अब आए यह main part को देखे, चार या चार से कम element group में रहता है, तो आपका abelian होगा, इस चिसको दिखाना तो चार केस ही में हम लोग दिखाएंगे, case 1, when g has one element, let g equal to e, जब एक element है, तो अभ्यस बात हुए element आपका इडेंटिटिटिटिटिटिंगोगा, जहाँ पर e क्या है, एय कर दिखान है, where e is, identity, since e e exactly e error a mindfulness, चुकि e e और e, और a आपका बनावर ही होगा, दाएं का भाएं, पाएं का दाएं, इसका मत्निखाना का क्म devantative हो गया, और इस लिए आपका group abelian को जाएगा, therefore g is, अबलियन, फिर्स्ट केसमे जी आप कहा होगया है, फिर्स्ट केस में जी है आप कहोगया है, फिर्स्ट केसमें ले जी रिजी, Case 2, When G has Two Elements, Let G equal to E A, Where A is not equal to E, A is not equal to E, के दोब एये बराबर आर्फ इन को पर नहीं उस उप्रेशन के साथ में इस और सब्सक्राइब के साहथ सब्सक्राइब तो दाएं जब आएं बाएं का ताया निकमों टीटिव लाव को फोलो कर रहा है इसका मतलब जी आपका बिलियन देर्फोर जी इस अब इस अब इस त्री अब जी है अब त्री अब लिट जी इकोल टू ए ए बी जी ओड़ी एपी वी नो हम लोग क्या दाते हैं कि एक इनवर्स तो एक बराबर ही होता है अब दो चीज बता या तो ए और भी अपने आपके इंवर्स हो या तो या तो एक इनवर्स भी और बी के इनवर्स तो आइए दोनों कैसे में लिखके चलते हैं कि एक इनवर्स बराबर एक बी इनवर्स बराबर भी देंश कि इनवर्स ए या और लोगों कि हम लोगों दिखा चुके हैं यदि किसी गृप में हर एक इलमेंट अपने आपके इनवर्स रहे तो वह गृप आपका विलियन हो जाएगा लिखेंगा देखूर और यदि सकेंड के सोगा कर एंड इस एंवर्स बराबर भी हो जाएं तक क्या होगा समझे यदि एंवर्स बराबर भी हो जाएं तक क्या होगा कदे ई-ध बराबर विए वी बराबर विए और फी जगों य जयानी कि य म participating क्या जाएंगा तो by यह बराबर हो जाएगा बीके जगें वर्ष रख दीजें न वर्ष ए बराबर इस देट इस एवी बराबर कितना हो गया बी एवी बराबर बी लेकिन यहीं पर आपको कम्प्लीट ने होता है आपको हर एलिमेंट के साथ कंपो टेटी दिखाना पड़ेगा अब देखिए और देखिए अल्सूं कर पिए बराबर के लिगां है और ऑपको सब्सक्क्राइच क्या सब्सक्राइब एपको घ्राइब बराबर हो गया और यह अपनीके साथ में आपका क्या है कमूटेटीव है और इसफीच गुरूप आपका क्या हो गया कमोटेटिव गुरूप कहने के मतलब आपका वेलियन गुरूप हो लिटे करते हैं पूर पूर जी इस कि अब इसलिए जी आप कर वेगा हो तीन केस हो गया आप इसको नोट किजिए और फिर आपको चोथा केस में बताता हूं कि अब यह लास्ट केस लेकर चलते हैं केस फोर इस फोर है कि वें जी है कि फोर है कि एलिमेंट्स कि लेट जी को और तो अडेंटिटीटीट होगा है एए बी सी एए बी सी अब देखिए यह तो अपने आपका इंड़र्स होता है इसके बाद बसता आपका तीन गीमिंट में आपका क्या क्या हो सकता है तीन कि ऐस्टा है यदि एक करी भेस भी कंवर्ष कुन तो सी के इंभर्स क्या होता है या एक अपने आपके इंभर्स हो सकता है भी अपने आपके इंभर्स हो सकता है कहने का मतलब है कि आपका जब और नमर में बच जाए एक तो अपने आपके इंभर्स है इसको छोड़कर आपका तिन एलिमेंट बचता है इस तिन element मैं से कम से कम एक element अपने आपके इनवर्ष होना चलिए क्या लिखेंगे स्थेश एक एक कि प्राम से थेस्त विखें भी ठेर ब का token कि आपके रॉट्ष हुट्रै कि आपके ऊपके जिएरों st य nego तूभ से हुट उट है的 और इन्भर्स एड लिट इट बी और माल लेते हैं को आपका यह त इस चीज़ को हम लोग माल लेते हैं अब फिर आपका दो केस हो सकता है अब भी और सी बचा हो सकता है बी अपने आपके इन्भर्स हो या फिर वी के इन्भर्स और सी इन्भर्स बी तो दो केस बसता है पहले केस में ले लिए यह की आपका वी के वर्स बी और सी के वर्स इस कि इस कि इन्भर्स इकोल टो बी एंड इन्भर्स इकोल टो सी तो देंट बाय एव और रिजल्ड जो हम लोग इसके पर विज़ों दिखाये कि सारा इलिमेट अपने आपके वर्स हो गया ना इक इन्भर्स इसका मतलब की गुरूप आपका अबिलिया होगा है वाइव और जब जी इस कि अबिलिया है कि इस कि पीन वर्स बराबर सी अब दूसरा किसम यदि पीन भर सी के बराबर है कि इसका मतलब कि ए आपका हो गया इसका मतलब कि ए ये बराबर क्या हो गया इसका मतलब के वर्स और नमस्काम के बराबर किस स्केश्व में हम लोग क्यासीन टेवल कैसे बनाएं को आया हमकोजिशन टेवल बनाते हैं इंदिस केस कि इंदिस केस लिग लिए अप्नोचन टेवल कि में वी आइस फॉलो इस प्रकार से हो सकता है कैसे तो देखें ई ए बीशी कि ए ए ए बीशी कि ए ए ए बीशी कि अप्विश्टिशन कैसे होगा आप जानते हैं कि अप्रेसेंट से फर्फ पढ़ता नहीं तो देखें आपके पास क्या क्या है आपके पास बीशी बराबर ए बीशी बराबर ए बीशी बराबर आपके आपके पास की है कि एसीवी बराबर ए ए ए बराबर ए इतना पहले से जानते इतना पहले से जानते आप देखें तो क्या विश्टेंट तो इस लिए को वह ने उसले हो चुका है बीडी आपका हो चुका है इस रो में आपका एक रहो चुका है है यहां पर लिए बर्चता है सब्सक्राइब यहां पर लिखेगा कि यह वी में भी इक वान टू वी और सी वी और सी यह तो बी के बराबर होगा यह सी के बराबर होगा क्योंकि किसी भी और पॉलम में आपका एक्स्ट्रा एलेमेंट नहीं हो सकता है जर्भी होगा यहीं चार एलेमेंट ही आपका होगा ठीक है तो यह बीने इकोल सुब और सी लिख यह वी इकोल तो बी कैंसे लेशन लाव से बीडी कैंसे इंप्लाइज ए बराबर कितना हो नहीं होगा चैने कि कि अधी बराबर मेसे आपका नहीं होगा नोट पॉस्थ का रुर आपके ये बिलाबर हो जाएगा आपका हो गया अभेफिजिवी तो है यह निज्बाबर हो अब इतर देखें कि यह विया आपके आप किसके इस बार हो जाएगा अब भी एग विया किन देनें पीस को जाया और प्रयाख के लिए यह तो पिद्सक्राइब ले चुक्त है न बिया बराबर ए और विए कि यह बराबर आपका क्या होने का चांस है ए और सी लिद इस ब्सक्राइब के इंप्लाइज ए ए गेंद इस बी बराबर एपना ए लेकिन वी तो आपका डेटिक बराबर होई ने सब्कान है नोट पॉसिवल देर्फोर बी एबराबर कितना हो जाएगा सी तो बी एबराबर सी ओगा किसकी कमी रह गई है एकी कमी रह गई है कप यहां प्लिशन फेरा अब देखिए तो आप कैसे लिचाई का कि अब कॉलंग मैंच देखे एए सी हो गया वी की कमी है सी वी हो चिका है एकी कमी तो इस तरह से आपका जो है त्यार और देखें कि क्या इन कम्मुटेटिव है यह यहीं आपका अपका ब्रूप आपका बेरियन हो जाएगा और चेक करने का में आपको तरीका बता रहा है यहां से देखेगा देखे कि क्या पहला रोग पहला कॉलम बराबर है ई ए बी सी ई ए बी सी बिल्कुल बराबर है कमुटेटिव चेक कर निकले तरीका में बता रहा हूँ दूसरा रोग दूसरा कॉलम बराबर है ए ए सी बी सी बिल्कुल बराबर चौथा रो चौथा कोलम बराबर है CBAE CBAE और यह बिल्कुल ही बराबर है और जब ऐसा होता है आपका कमुटेटिव लाव फोलो होता है लिखेगा फ्रोम एवोग कमपोजिशन के वल फ्रोम एवोग कमपोजिशन के वल इस पिलियर डायक्ट जी इस कमुटेटिव एंड थैस जी इस एंड अबिलियन ग्रूप इसलिए जी आपका क्या हो गया अबिलियन ग्रूप तो हम लोग चारो केस में देख लिया समझे हम लोग जो है तो प्यारे बच्चों हम लोग चारो केस में देख लिये क्या देख लिये कि चारो केस में आपका गुरूप अबिलियन यानि कि जब एक अबिलियन हो या दू या चारो केस में आपका गुरूप क्या है अबिलियन है इस चीज को हम लोगों को दिखाना था होग कि अबियत्या का आपको कोई समस्षा है कोई परसाने नहीं हुई होगी आप इसको नोट कीजिए फिर हम लोग आगे अगे कि अब हम लोग गुरूप सी को पढ़ते हैं गुरूप एक कोशन को हम लोग कर लिए गुरूप बी के कोशन को हम लोग सॉल्व कर लिए और गुरूप सी के कोशन को हम लोग सॉल्व करेंगे गुरूप ए में प्यारे बच्चों हम लोग तीन को सॉल्व किये थे गुरूप बी में हम लोग एक कोशन को सॉल्व किये चार कोशन हो गया और गुरूप एस बिस से जैसा कि मैं आपको शुरू में ही promise किया था हम लोग 3 question पढ़ेंगे group C में आपको 2 book होता है एक आपका matrix algebra है और एक trigonometry है इस दोनों के मिलाकर हम लोग 3 question को solve करेंगे कैसे कैसे वन्हें चरक सरकिस्टक खुर्वं है व्हुत्र से 188 को लगेए सदी 14 को करेंगे से जो पहलेंद हैं उसको मैं लिख दिया हूं इसको फढ़ते हैं समझते हैं और फिर हम लोग आगे बठते हैं क्या काता है so that the necessary and sufficient condition for a square matrix A to possess the inverse is that A का determinant is not equal to 0 A का determinant is 0 के बराबर नहीं है कहने का मतलब यह हुआ आख कि यह आपका कैसा matrix है यह आपका है One singular matrix समझ गहैं कैसा matrix है यह तो non singular matrix है हम लोगों को if necessary and sufficient condition दिखाना जानी हम लोगों को पहले दिखाना है कि यदि एक कीमदबर संभव है तो एक का determinant 0 के बराबर नहीं होगा फिर हम लोगों को दिखाना है एदि A का determinant 0 के बराबर नहीं है तो A का inverse संभव है हम लोगों को दोनों तरफ से दिखाना है आईए इसको हम लोगों solve करते हैं प्रूप लिख यहरा एदधी में जैए बीयुरिण है and B B इस को मिशाला ऑन॓ए इस आइए वी में इसक ताइए झेर सब्सक्राइबकर हम लोग कों सा केस्ट ले रहे हैं सब सिक्वाग लिए और बिस्काइब Bever कि कि आप जानते हैं कि मैट्रिक्स और उसकी मिल्ष की यह तो क्या मिल जाता है समझें और उसके इंवर्श को मल्टिप्लाइ करते हैं या यानि ए-प्रीट्रीक्स एक स्वार्ण से बी इसके इनवर्श है तो एभी आपका किसके वराबर हो जाएगा आई के वराबर अब दोना तरफ देड़ लिजे और बीका डिटरमिनान इकोल तो जानते हैं कि दो अलग अलग भागों में यह समझें और कुम जानते हैं कि यह ज़्यांत तुम मैं मतव है कि आपका A का determinant B का determinant किसके बराबर हुगया 1 के बराबर और जब आप संख्या को जब आप दो number को multiply करते हैं और result आपका वन आता है तो यह sure है कि ना तो A 0 के बराबर होगा और नहीं B0 के बराबर होगा या ना तो A का determinant 0 के बराबर होगा और नहीं B का determinant 0 के बराबर होगा तो क्या लिखेंगे लिखेंगे therefore A का determinant 0 के बराबर नहीं होगा that is A is non-similar यानिके A कौन सा matrix हो गया तो A आपका हो गया non-similar matrix समझे यह आपका हो गया non-similar matrix सकेंड केस लिखें और प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूँ मैं बता दूँ कि यह कोस्तन का पुरूफ बहुत ही छोटा होता है बहुत बड़ा पुरूफ नहीं होता है तो मैं आपको कहूंगा कि इसके पुरूफ के लिए आप पहले एक बार inverse of a matrix को define कर दिजेगा समझगे मैं आपको बता देता हूं कि इसके पुरूफ से पहले चुकि इसका पुरूफ बहुत ही छोटा होगा तो इसके पुरूफ से पहले आप inverse of a matrix को define कर दिजेगा तो बहतर होगा तब आप justify कर सकते हैं कि आपको 8 में 8 नमर आएगा नहीं तो इसका जो पुरूफ है इ आपको इनवर्स ऑफमेंटिक जरूर डिफाइन कर दिजेगा तर भी आप में आप नमर अब जस्टिफाइब कर पाई एगा अब देख भी आप सकेंड पार्ट क्या हो गया कि इस टू केस्टू केस्टू में वें ए इनवर्स इस नोर्ट इकोल तो जिरू यह जो यानि की एका डिटर्मिनान जरू के बराबर नहीं हो को तब क्या करना है वी जो हम लोग जानते हैं कि ए ते इसओ एक्वल टू तो और जो एक एक इक एक एक इस इन एक ओडेटामिनान औरा यह वन्दा है यह चीज हम लोग जानते हैं समझें इस चीज को हम लोग पहले सिद्ध कर चुक है और आप यहां पर जानते हैं कि एक डिटर्मिनाइब जिरो के बरावर नहीं होता आप दोनों तरफ बल्कि तीनों तरफ यहां पर आप इससे भाग दे सकते हैं लिखे डिवाइडिंग कि आफ चीज भाइड़ ऑन ऐ का दितर्मिनाइब तो क्या हो जाएगा एड़्वाइड ऐड़्य कर डितर्मिनाइंड इक्वोड फ़्योंट एड़्य वाइड एक डितर्मिनाइड यहां पर भाग दिजिए गाप्या क्या मिलेगा आई मिलेगा इस देखें यह किस फॉरमेट का हो गया यह व्ला फॉरमेट हो गया थोड़ी दिर के लिट कीजिए लिट इस दोई पाइड इसलिए बोला था कि इनवर्स ऑफ एट्रिक्स डिफाइप चड़ने के लिए क्योंकि यहां पर अब यूज करेंगे हम लोग इनवर्स ऑफ मैंट्रिक्स से क्या जाते हैं यदि दो मैंट्रिक्स को पंटिप्ला करते हैं और रिजर्ट आइडेंटिटी मिलता है तो पहला मैंट्रिक्स दुसरे के इनवर्स हो जाएगा और दूसरा मैंट्रिक्स पहले के लेकिन वी किसके बराबर वी आपका बराबर है जैटी तो देखें बस आपका पुरूफ हो गया समझे पुरूफ कम्प्लीट हो गया अब आप पर प्रूफ के शोटा सी जापर से दिखा दीजेगा आपको इसी भी बुक में यह चीज मिल जाएगा तो एक पेज उससे हो जाएगा फिर जो है इसी को दो पेज में लिख दीजेगा तो आपको आपने जिस्तिफाइगा और इस प्रकार से जो कहता था वह हम लोग निकाहिए थिक आप इसको नोट किते हैं कि आई अग एक पेट इसकों पड़ते हैं कि एक फूर क्रॉस प्रकाइए और इसका कहता है कि आपको निकालना है आपको निकालना है तो याद कीजिए रेकिक निकालने के लिए हम लोग या तो न्हistas करसकते हैं जिसको करिके nut भी बोलते हैं या फिर इचलों फॉर्ब में लाकर हम लोगा निकाल सकते हैं यह प democrats या जिसको kerयों वॉलते हैं उसके सब्सक्राइब करते हैं और दो बहतर गगा जोकी महांद से निकाला है तो direct मेंखा वह आपका 3 न आपको मुश्किल हो जाएगा तो बेस्ट होगा कि इसको इस लेन फॉरम से निकलते हैं तो क्या होता आप फॉर्मिट आईए हम लुक सिर्फेंज पहला बोलिये तो क्या टार्गेट है फरस्ट आरगेट इसकोने पर एक लाना होता है तो रोकी मदब से लाइए इस दोनों का स्वापस मिंट्रेश कर दीजैर था यानि कि आर ओन पो चेंज किजिए पर थ्री से समझ यह आप ऐसे भी कर सकते हैं जैसे दो से भाग दीजेगा तो देखे यहां पर भी एक हो जाएगा यहां पर माना से कुंग यहां पर ती हम चूकि बटेए 김र се ऐंहिए करने बात पूला केस और नहीं करते करने में बता है हर जगास वाग देने पर पूरा का पूरा वोल नमर foremost की अ सब्ढल है इसलिए बहतर होगा कि आप चोना नहीं इंटर्शेश करने के बजाए आप R1 में भाग दे दिजिए 2 से तो कैसे होगा R1 और आपको 2 से भाग दे दिना है तो क्या मिलेगा बोलिए तो 2 से भाग दिजिएगे 1 2 से भाग दिजिएगे मानस 1 0, 3, 4, 2, 0, 2 1 मानस 1, 0, 3, 1 मानस 2, 1, 2 होगा ठीक और जहां कहीं भी आप एक लाए है समझे जहां कहीं भी एक लाए आप उसके नीचे सब को क्या करना है जिरो करना है तो आईए वही कीजिए यानि कि आर्टू को चेंज कीजिए और 2 मानस 1, किसे मल्किप्लाइ कीजिएगा 4 से और 3 में तो डारेक्ट आप मानस करतीजे और और 4 में भी आप क्या कीजिए डारेक्ट मानस करतीजे तो दिखे तो क्या मिलेगा आर 1 में कोई चेंजिंग नहीं जे 1, minus 1, 0, 3 4 से गुना करके घटा रहे है 0 4 से गुना किए तो minus 4 आगा तो फलस चा 4, 2, 6 4 से गुना किए फर्तने पड़ेगा 4 से गुना किए 4 तक इए 12 2 से 12 गया minus 10 2 से 12 गया minus 10 1 से एक गया 0 minus 1 से minus 1 गया 0, 0 से 0 गया 0, 3 से 3 गया 0 हो गया फिर देखे तो 1 से 1 गया 0, minus 2 और यह minus 1 है तक पला से 1 यानि कि minus 1 बचेगा 1 से 0 गया 0 2 से आपका 3 गया minus 1 2 से 3 गया अब दा कितना हो गया तिया आपका हो गया minus 1 हो कि यहां तर कोई दिकत कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब अगला एम क्या है अगला एम है समझे इस जगा पर क्या लाना तो इस जगा पर आपको लाना है 1 कहां पर 1 0 से 3 में लाश्टी यहां पर यहां पर 1 से जीरो हो गया यहां पर 1 हो जाएगा बादर बादर के तो सेम है ना बादर बादर के तो कोई दिकत नहीं है चीकर देखी अब अगला एम यहां पर क्या लाना 1 1 लानने के लिए आपको क्या करना 6 से भाग दे दीजी 6 से आप क्या कीजे भाग दे दीजे याने कि R2 को चेंज कीजे कैसे R2 इंटू 1 बाद 6 बोलियो तो क्या मिलेगा R1 में कोई फर्थ नहीं 1 1-1 0 0 3 6 से भाग दीजे 0 6 से भाग दीजे 1 6 से भाग दीजे 0 6 से भाग दीजे माइनस 5 बाद 3 और शिरीज को उतार लेजे 0 0 0-1 0 1 और 0-1 ठीक अब जहां भी आप एक लाय है उसके नीचे आपको क्या लाना है 0 यहां तो और लेड़ी 0 है इस जगह पे आप 0 लाइए यह कौन सा घर है C4 C4 नहीं R4 R4 को चेंज किजे कैसे आप R2 को सिंप्ली जोड दीजेगा कि कितना आ जाएगा 0 आ जाएगा हाँ यहाँ ने तो देखे तो का मिलेगा 1-1 0 3 0 1 1 0 5 by 3 इसमें तो कोई फर्क में पढ़ेगा और जो है इसमें क्या किजेगा कि इसमें जोड है आप इसको लाकर नहीं हाँ जोड रहा है 0 इसको लाकर जोड रहा है 0 इसको लाकर जोड रहा है 1 इसको लाकर जोड रहा है तो देखें इधर मानस 5 by 3 मानस 1 तीने कम 3 पांस तीन आठ मानस 8 by 3 हो गया समझें आपका कितना हो गया तो माइनस एट बाइट थिरी अब अगला इस्टेप आपका क्या होना चाहिए अगला इस्टेप अब यहां पर एक आना चाहिए यह तो है यह नहीं तो कम्प्रीट जूरू है तो इस दोनों पापस में आप इंटर चेंज करते हैं समझें याने कि हो को डिप्र किजिए अखरीश को क्या मिलेगा देख सो गातने कि एक पत कि हाओ माइनस 1 और ने पिए निजियर ऑगगा जीरो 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 जीरू जीरू जीरो जीरो जीरोiffe अब जैखें तो देखें तो एक नीचे 001 लह एक नीचे 0 05 5 बम्हाद में चुका है ह्यां ने कि यह जब चुणत आशिका है तो आप पता apart कि कितना ऐसा जो complete 0 है एक जो और इसमें कितना total रो है चार रो है एक दो तीन चाट चार रो है और एक complete रो आपका कितना होगा, जिरू तो रेंक इतना मिलेगा तर्फ़ रेंक ओफ एक्वाल तो यह पूर आपको क्या मिल गांट तो तीन इसका स्मेट्रीक्स का रेंक हो गया इसको आप कीजिए और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं कि देखें नेक्स्ट कोशन को हम लोग पढ़ते हैं और नेक्स्ट कोशन सेम यही कोशन आपका 2017 में पूछा हुआ है यही कोशन 2017 में आपका पूछा हुआ है तो प्यारे बच्चों यदि इस कोशन का सुलूशन आपको देखना है तो मैं 2017 का सुलूशन अपलोड कर चुका हूं यूटूब पे तो आप वहां से देखने जिएगा मैं एक बार आपको फिल से रिपीट करके बता रहा हूं कि सेम यही कोशन 2017 में पूछा हुआ था तो इस कोशन का सुलूशन के लिए 2017 का जो मैं वीडियो अपलोड क्या हूं आप उसको को देख लिजेगा और फिर आप वहीं से इसका नोट को बना लिजेगा ठीक है तो ओप कि आपको कोई दिक्कात कोई परसानी नहीं होगी तो आईए अब लोग फिर आगे बढ़ते हैं कि अगर झाल कि अब लोग कि अब लोग कि अब लोग कि अब करते हैं कि क्या है कहता है कि n आपका एक positive integer है और तब हम लोगों को दिखाना है 1 पलस आई पे पावर n पलस 1 मानस आई पे पावर n इकोल टू पे पावर n पलस 2 बाई 2 इन्टू कॉस कॉस n पाई बाई 4 इसके साथ में कुछ और भी है क्या कॉस कॉस के साथ देखिए तो कॉस के साथ में कॉस के साथ में क्या पता उसमें बिल्कुल नहीं लिखाओ और पावर में यह कॉस एन फाइवा फोर समझ गें इस चीज़ को अब अपने पॉसर बैक में उसको एक बदार लिजेए तो पावर में ना वहाल लिखा हुआ उसको उसको सुदार निकें एक पाई वाव को कि समझ गें तो देखें कैसे प्रूफ कीजेगा तो इसके LHS लेकर आप आगे बढ़िए LHS इकोल तो क्या हो जाएगा LHS इकोल टू 1 पलस I पे पावर N पलस 1 मानस I पे पावर N पुट किजिए पुट 1 बराबर ये वला 1 बराबर R cos theta और I के बगल में जो 1 है उसके लिए R sin theta समझे इधर बढ़ा 1 के लिए R cos theta और I के बाजू में जो 1 है उसके लिए R sin theta पुट किए squaring and adding therefore 1 square plus 1 square equal to R square cos square theta plus plus R square sin square theta हो जाएगा 1 plus 1 2 2 equal to R square cos square theta स्वला सानी स्थीटा इसके भेलू 1 तो R equal to 2 तो R equal to 2 तो पावर कितना हो गया 1 by 2 ठीक है और आप भाग भी दे रिजे तो R sin theta by R cos theta equal to 1 by 1 R R cancel तो 10 theta equal to 1 तो आपका जो है 10 theta equal to 1 तो theta equal to तो कितना होईगा 10 verse 1 यानिक इक्वल टू बे आपका हो गया पाई बाई बाई पाई बाई भाई ठीक और अब आईये तो अब RHS LHS बराबर देखे क्या हो जाएगा देर्फोर LHS equal to 1 के जगा पे R cos theta plus I के बगाल में 1 है उसके जगा पे R sin theta और साथ में I इस पे power N plus Mg R cos theta minus R sin theta और I पे power N आप ऐसा किजे आर पे power N आपका बाहर आ जाएगा और फिर क्या हो जाएगा cos theta plus I sin theta पे power N R को में लिजे cos theta minus I sin theta पे power N और देर्फोर्ट स्थोरम क्या खाता है कि power जो है एंगिल के साथ multiply हो जाएगा यानि कि R पे power N cos N theta plus I sin theta plus R पे power N cos N theta minus I sin N theta हो जाएगा R पे power N को में लिजे cos N theta plus I sin N theta plus cos N theta minus I sin N theta हो जाएगा ये दोनों भाई साथ कैंसे R पे power N into 2 cos N theta R के जगर पे क्या रखेगा 2 पे power half R के जगर पे 2 पे power half और इस पे power N into 2 cos N और theta के जगर पे pi बाब 4 है theta के जगर पे pi बाब 4 N plus ऐसा यहाँ पर power 1 है power 1 है है नहीं जो पे 1 ही power है तो यहाँ पर कितना हो जगर N plus 2 by 2 into cos N phi by 4 और देख लिजे कि आपकर क्या हो गया RHS समझे यह आपकर आगया RHS hence pro hence pro इसको आप नोट के जाएगे आई अब हम लोग next question को solve करते हैं क्या कहता है कहता है कि find the equation whose roots are the nth power of the roots of the equation यानि कि हम लोगों को एक ऐसा एक्वेशन निकालना है जिसका root कि इस equation के root का nth power है समझे हम लोगों को एक ऐसा एक्वेशन निकालना है जिसका root इसके root का nth power है आई ये solve करते हैं पहले जो एक्वेशन दिया हुआ है इसके root को आप लिए solution given equation is x square minus 2x cos theta plus 1 equal to 0 x बराबर बोली तो गुर्शन निकालना है क्या तरीका है minus b plus minus under root b square minus 4 h c बा 2 h minus b b के जगा पे 2 cos theta है plus minus under root b square minus 2 cos theta का whole square minus 4 h c by कितना 2 है तो x बराबर आपका कितना हो गया तो x बराबर minus into minus plus यहने कि 2 cos theta plus minus minus 2 का square 4 और यहां भी 4 है तो आपका जो मैंना 4 common आ गया और cos square theta minus 1 बजिया और बगर बटे में 2 यानि कि x बराबर 2 cos theta plus minus 2 बाहर minus आप यहां से common लेजे 1 minus cos square theta और बटे में क्या हो जाएगा तो बटे में आपका हो गया 2 और फिर देखें तो फिर x इकोल तो पहले तो उपर नीचे 2 तो काट देजें कॉमा लेकर यहां पर क्या बच जाएगा cos theta और फिर plus minus यह जो है आपका minus 1 यानि कि यहां पर आप लिख सकते है i square क्या लिख सकते है i square और 1 minus cos square theta का मतलब sin square theta यह भाई साहब हो गया sin square theta कहने का मतलब x equal to cos theta plus minus i sin theta समझे गया i sin theta तो दो रूट्स मिला ना एक plus में मिला एक minus में दो रूट्स मिला तो क्या लिखिएगा therefore alpha equal to कितना cos theta plus i sin theta और beta equal to cos theta minus i sin theta ठीक यह दो रूट तो निकाल ली लेकिन अब क्या काता है कि आप एक ऐसा equation बनाए जिसका root इसके root का nf power तो nf power निकाले जी alpha पे power n निकाले तो क्या होगा alpha पे power n equal to cos theta plus i sin theta पे power n यानि कि alpha पे power n equal to cos n theta plus i sin n theta होगया और beta पे power n equal to cos theta मानस i sin theta पे power n तो beta पे power n equal to cos n theta मानस i sin n theta समझे और याद कीजे कि आपका quadratic equation बनाना है roots दिया हुआ है तो quadratic equation कैसे बनता है यान है किसी को quadratic equation कैसे बनता है यह roots आपका दिया हुआ है तो यह जानते हैं x square minus sum of the roots into x plus product of roots equal to kitna 0 यानि इस तरह x square minus alpha plus beta x plus alpha beta equal to 0 यह जो है आपका format समझे यहाँ पर भी आपको वही करना पड़ेगा पहले sum of roots निकारना पड़ेगा तो आपका क्या हो जाएगा alpha पे power n plus beta पे power n equal यह आपका हो गया cos n theta plus i sin n theta और beta पे power n का मतलब cos n theta minus i sin n theta यह दोनों कैम से यानि कि alpha पे power n beta पे power n बराबर 2 cos n theta अब product of fruits निकालिए alpha पे power n beta पे power n बराबर cos n theta plus plus हाँ बलके plus ही है plus कितना i sin n theta और फिर आपका हो गया cos n theta minus i sin n theta a plus b into a minus b a square minus b square यानि कि cos square n theta minus i square sin square n theta i square minus 1 minus into minus plus cos square n theta plus sin square n theta sin square n theta sin square कितना हो गया n theta और ये किस के बराबर और ये किस के बराबर 1 के बराबर यानि के alpha पे power n into beta पे power n equal to हो गया 1 लिखे के hence the required equation कि hence the required quadratic equation will be क्या हो जाएगा x square minus alpha पे power n plus beta पे power n x plus alpha पे power n beta पे power n equal to 0 यानि कि x square minus इसका value क्या है 2 cos n theta यानि कि 2 cos n theta x a plus alpha पे power n beta पे power n किसके बराबर है 1 के बराबर 1 equal to 0 यही आप तरही quadratic equation हो गया यही चीज हम लोगों से पुछ रहा है समस्के तो इस प्रकार से hope कि आपको कोई दिक्कत कोई परसानी नहीं होई होगी प्यारे बच्चो तो इस प्रकार से देखिए कि group A से हम लोग 3 question solve कर लिए group B से हम लोग 1 question solve किये 4 question और group C से हम लोग 3 question solve किये तो 4 तिक 7 question हो गया hope कि 2016 जो मैं आपको बताया आपको बहुत ही मज़ा आया होगा अप अच्छी तरह से समझा होगे तो अब आप इसको नोट कीजे और फिर हम लोग अगले साल के लिए बढ़ते हैं तब तक के लिए thank you धन्वाद